Hello everyone, very good morning, good evening, good afternoon. आप जब भी इस लेक्चर को देख रहे होंगे, I hope each and every one of you is doing absolutely good. So guys, आज हम चैप्टर नंबर 9 स्टार्ट कर रहे हैं, अकाउंट्स ऑफ कंपनी, जो कि सेक्शन 128 से लेके 138 तक जाता है। बताना चाहता हूं कि इसमें रीसेंट अमेंडमेंट की अगर मैं बात करूं तो पिछला अटेम्प्ट जो गया है वहां पे सीएसआर के ऊपर अच्छे खासे अमेंडमेंट आए थे, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यानी कि वो जो अमेंडमेंट है वही आपको पढ़ने, पहली बात। दूसरा, कमिंग अटेम्प्ट के लिए इंस्टीट्यूट के द्वारा एक आरटीपी के अंदर अमेंडमेंट बताया गया कि भाई एक अमेंडमेंट और आपको एप्लीकेबल है, that is circular. एक सर्कुलर इशू किया गया है एमसीए के द्वारा, जिसपे क्लैरिफिकेशन दिया है। एज सच इतना कोई मटेरियल अमेंडमेंट नहीं है, क्लैरिफिकेशन है छोटा सा, मतलब आपको ऐसा लगेगा पढ़ने के बाद कि क्या ही था, मतलब ये तो अंडरस्टूड ही था। इंस्टीट्यूट भी वही बता रहा है कि भाई ऑलरेडी बता जो चुके हैं वही चीज को दोबारा रिपीट कर रहे हैं। तो एज सच इसका कोई मटेरियल रेलेवेंस नहीं है इस अमेंडमेंट का जो अपकमिंग अटेम्प्ट के लिए आरटीपी पे दिया है, बट स्टिल हम at the last of the this chapter हम इसको कवर करके लेंगे, क्योंकि ये आपके कमिंग वाले अटेम्प्ट के आरटीपी पे दिया था। ठीक है, उसके अलावा जो हाल पे इस पे अमेंडमेंट थे सीएसआर के ऊपर, जो एक रेलेवेंस रखते थे, जो एक मटेरियल अमेंडमेंट है, उसकी लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी जो सीएसआर के ऊपर है। ऑलरेडी उसको मैंने बहुत क्रिस्प फॉर्म में और बहुत क्लैरिटी के साथ समझा के रखा हुआ है। मेरी चाहत यही थी कि मैं जितने भी अमेंडमेंट हैं रिसेंट में इस पे ही लेक्चर पे कवर कर लूं, क्योंकि साथ में सारी चीजें हो जाएगी। बट क्योंकि अगर मैं वो अमेंडमेंट को भी यहां पे कवर करता हूं तो ऑलमोस्ट एक घंटा सिर्फ उस अमेंडमेंट को पढ़ाने में लग जाएगा और ये जो लेक्चर है ये स्ट्रेच हो जाएगा। तो हमारा जो उद्देश्य है कि कम समय में मैक्सिमम आउटपुट एग्जाम ओरिएंटेड, हमारे ब्रह्मास्त्र सीरीज का जो शुरू से उद्देश्य है वो उस पर शायद पूरा नहीं हो पाता अगर मैं अमेंडमेंट भी इस पे कवर कर लेता। तो ये वाला जो अमेंडमेंट है जो छोटा सा सर्कुलर ताजा ताजा आया है उसको अपन करके लेंगे। इसके अलावा जो जस्ट एक अटेम्प्ट पहले जो अमेंडमेंट थे मटेरियल अमेंडमेंट, उसकी लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप उसको वहां से आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये तो बात हुई इस चैप्टर की रिसेंट अमेंडमेंट की। अब बात करें रेलिवेंट टॉपिक की, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की जो एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले जो रेलिवेंट है वो सेक्शन नंबर 134। आगे बढ़ने से पहले ना एक बात बताना चाहता हूं, ये चैप्टर का जब मैं रिसर्च कर रहा था, जब मैं previous MTP, RTP, suggested answer सब कुछ देख रहा था, जो कि मैं हर चैप्टर को बनाने से पहले करता ही हूं, तो मुझे एक चीज समझ में आई कि ये वाला जो चैप्टर है इस पे हर एक सेक्शन में कहीं ना कहीं छोटे छोटे पॉइंट में फ्रीक्वेंट क्वेश्चन आते हैं। जैसे कि साइन कौन करेगा फाइनेंशियल स्टेटमेंट को, उसके ऊपर कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा कि नहीं बनाना पड़ेगा, ऐसे करके छोटे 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 पॉइंट में इंटरनल ऑडिट करवाना पड़ेगा कि नहीं, यानी कि इंटरनल ऑडिटर अपॉइंट करना पड़ेगा कि नहीं। तो हर सेक्शन के किसी एक छोटे छोटे पॉइंट से फ्रीक्वेंट क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अगर देखोगे तो काफी सारे सेक्शन इस पे बहुत ज्यादा बड़े बड़े भी हैं। जैसे कि 134 की बात करें तो जैसे फाइनेंशियल स्टेटमेंट बोर्ड रिपोर्ट के बारे से बात है तो बोर्ड रिपोर्ट के अंदर बहुत सारी कंटेंट है, तो पूरे बोर्ड रिपोर्ट के कंटेंट को नहीं पूछ रहा है, उस पूरे सेक्शन में कोई एक टेक्निकल पॉइंट है उसको पूछा जा रहा है। तो जो मैंने एक पैटर्न एनालाइज किया, जो मैंने पैटर्न अपने रिसर्च से समझा है, उसी पैटर्न के हिसाब से मैं आपको पढ़ाऊंगा, जो कि एकदम एग्जाम ओरिएंटेड रहेगा, जिस जिस पॉइंट पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है वैसा, और किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अराउंड मैंने 15 से 16 क्वेश्चंस निकाल के रखे हैं, वो आपसे मैं इसी क्लास में सॉल्व करवा के लूंगा। और मैंने पूरा एमटीपी आरटीपी सब कुछ खंगालने के बाद ही मैं आपका ये लेक्चर बना रहा हूं, पूरा रिसर्च होने के बाद ये लेक्चर आपके पास आ रहा है। तो 134 हो गया, जैसे इसके ऊपर काफी फ्रीक्वेंट क्वेश्चन है। 129 के किसी टॉपिक में 130 इज एक्चुअली इंपॉर्टेंट, 130 के ऊपर दो तीन बार इंस्टीट्यूट ने क्वेश्चन पूछ रखा है। 134, 130 काफी इंपॉर्टेंट है। सीएसआर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर इसके अलावा कॉपी ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो अपने को आरओसी को फाइल करना होता है, इंटरनल ऑडिट, इनके ऊपर भी एक एक दो दो बार क्वेश्चन पूछा हुआ है। और 128 के ऊपर जो बात करता है बुक्स ऑफ अकाउंट्स की, इसके ऊपर क्वेश्चंस इतने फ्रीक्वेंट नहीं है, बट आने की संभावना है, किस पॉइंट में है वो भी मैं आपको बता कर लूंगा। सो, ये आज, आज का अपना ब्लूप्रिंट है, तो पेन कॉपी लेकर बैठिएगा। मैं पहले आपको हर सेक्शन जो रेलिवेंट है उसको पहले समझाऊंगा, उसके बाद उसके बेसिस पे किस प्रकार के एग्जाम में क्वेश्चन बन चुके हैं या बन सकते हैं वो अपन साथ साथ में करेंगे। तो approach for this particular chapter will be first section, then उस सेक्शन के बेसिस पे किस प्रकार का प्रैक्टिकल केस स्टडी आता है वो रहेगा। सो, भाई और बहनों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सेक्शन नंबर 128 से ही। 128 हम अपने चार्ट से पढ़ेंगे, हालांकि पूरा ही रिवीजन हमारे चार्ट से ही होने वाला है, ध्यान से समझ के लीजिएगा। सो, 128 से लेके 138 तक इस पे सेक्शन कवर होते हैं। 128 अपने को बात करता है बुक्स ऑफ अकाउंट की, लेकिन यहां बुक्स ऑफ अकाउंट्स का सेक्शन स्टार्ट करने से पहले मैं इस चैप्टर का आपको पर्पस बताना चाहता हूं, मैं इस चैप्टर की आपको थीम बताना चाहता हूं कि ये क्या चैप्टर किस लिए बना है। यहां पे जो 128 से लेके 138 सेक्शन है ये किस किस पर्पस को पूरा करते हैं। हर सेक्शन कहीं ना कहीं कोई पर्पस पूरा करता है ना, ऐसा होना चाहिए वैसा नहीं होना चाहिए। तो ये जो चैप्टर बनाया गया है लॉ मेकर के द्वारा, इसका उद्देश्य बड़ा सिंपल है कि कंपनी के N number of share holders हैं।
पैसा उनने लगाया कंपनी पे, किसी ने छोटा अमाउंट लगाया, किसी ने बड़ा अमाउंट लगाया, किसी के पास ज्यादा शेयर होल्डिंग है, किसी के पास कम है। लगता पैसा शेयर होल्डर का है, कंपनी को चलाने वाले होते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, जिनके पास कंपनी का कंट्रोल होता है। आप उनको ह्यूमन एजेंट भी बोल सकते हो कंपनी के। अब शेयर होल्डर ने पैसा लगाया, उस पैसे को मैनेज करने का काम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कर रहा है कंपनी के अंदर। अब शेयर होल्डर जिसने पैसा लगाया वॉट एवर अमाउंट, वो डे टू डे अफेयर्स में पार्टिसिपेट तो नहीं कर रहा है कंपनी के, तो एटलीस्ट कम से कम उसको हर फाइनेंशियल ईयर का ये तो पता चले कि जो मैंने पैसा लगाया वो कंपनी ने एक्चुअली कब कब कितना कितना लगाया कंपनी के ऑब्जेक्ट में, उससे कंपनी को फायदा हुआ या उससे कंपनी को नुकसान हुआ, और कंपनी का इस साल का टर्नओवर क्या था, और उसको एक हक होता है कि भाई मेरा पैसा कहां लगा जा रहा है, किस पर्टिकुलर पीरियड में लग रहा है, ये उसका जानने का हक है। अब क्योंकि वो डे टू डे अफेयर्स में शामिल नहीं हो सकता क्योंकि मैनेजमेंट के लिए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बैठे हुए हैं, तो इस चैप्टर के अंदर और खास करके मैं बोलूं सेक्शन नंबर 128 के अंदर लॉ मेकर ने compulsory disclosure of the books of accounts of the company का प्रावधान लाया है कि कंपनी तुमको कंपलसरी अपने शेयर होल्डर को फलानी फलानी चीज दिखानी पड़ेगी। क्या फलानी फलानी चीज समझेंगे, इस पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी आ रहा है, इस पे बोर्ड रिपोर्ट भी आ रहा है, जरूरत पड़ने पे इंटरनल ऑडिट भी करवाना पड़ेगा, कब जरूरत लगी, कैसा है, क्या है, ये सब इस पे दिया है। So the whole purpose of this chapter is to maintain a transparency between company and the people, the shareholders who have invested in the company, ताकि उनको बहुत खुला खुला सब दिखता रहे कंपनी में टोटल कितने लोगों ने पैसा लगाया, कंपनी ने कहां पैसा लगाया, फायदा हुआ, नुकसान हुआ, कम से कम साल भर का एक रिपोर्ट तो मिले उनको, क्योंकि वो डे टू डे अफेयर्स में शामिल नहीं है। तो शुरुआत यहीं से 128 से होती है। 128 आपको बोलता है कंपलसरीली आपको बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करनी है और कहां रखनी है उसको, कौन इंस्पेक्ट कर सकता है वगैरह वगैरह। यहां पे बात है क्योंकि जो पैसा लगा है उसका ये हक बनता है जानने का कि कहां कहां पैसा लगा और कितना कितना लगा, क्या प्रॉफिट हुआ, क्या टर्नओवर हुआ। So without wasting much time, ये मेरे को एक थीम बतानी थी इस चैप्टर की। इसी थीम को ध्यान पे रखते हुए आप सारे प्रोविजन को समझेंगे तो बहुत बेहतर तरीके से आपको चीजें समझेगी। 128 शुरू कर रहे हैं, बात कर रहा है बुक्स ऑफ अकाउंट की, जिसपे लिखा हुआ है कि भाई हर कंपनी को बनाना भी है और रखना भी है। प्रिपेयर एंड कीप वर्ड यूज किया है, prepare and keep what, books of accounts, other relevant books and paper and financial statement. मेरे ख्याल से आपको बुक्स ऑफ अकाउंट का डेफिनेशन पता होगा, चैप्टर 1 में है, रेलिवेंट बुक्स एंड पेपर पता होगा, फाइनेंशियल स्टेटमेंट का भी डेफिनेशन पता होगा। आप मेरे रेगुलर स्टूडेंट हैं तो डेफिनेटली आपको पता ही होगा, अन्यथा आप दूसरे भी स्टूडेंट्स हैं तो एटलीस्ट इस कोर्स में आपको इतना तो पता होगा कि इन चीजों के अंदर क्या आता है। तो हर कंपनी को बनाना भी है और रखना भी है अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स को, फाइनेंशियल स्टेटमेंट को कहां पे? अपने रजिस्टर्ड ऑफिस पे। क्यों रखोगे भाई? इसीलिए रखोगे ना कि भाई कभी भी आए मेंबर बिजनेस आवर्स में उनको चेक कर सके। तो प्लेस ऑफ कीपिंग जो रहेगा वो रजिस्टर्ड ऑफिस है। मान लो किसी और जगह आपको इस बुक्स ऑफ अकाउंट्स या फाइनेंशियल स्टेटमेंट को रखना है तो बोर्ड जहां डिसाइड कर ले, अदर प्लेस बोर्ड जहां डिसाइड कर ले, बोर्ड रिजोल्यूशन पास करके आप उस जगह में रख सकते हो। लेकिन अगर आप रजिस्टर्ड ऑफिस छोड़ के किसी दूसरी जगह पे रखना चाहते हो जहां पे बोर्ड डिसाइड कर रहा है कि हम वहां रखेंगे, तो आपको यानी कि कंपनी को जब से उनने रिजोल्यूशन पास किया है वहां से within seven days of decision notice देना पड़ेगा राइटिंग में आरओसी को, फॉर्म नंबर एओसी 5 में पूरा पूरा एड्रेस देना पड़ेगा उस अदर प्लेस का जहां पे आप अभी books of accounts, relevant papers and financial statement रख रहे हो। रजिस्टर्ड ऑफिस में रख रहे हो तब तो कोई बात ही नहीं है। किस मोड में आप इसको बनाओगे? तो बोला है कि आपको डबल एंट्री सिस्टम में बनाना है, सिंगल एंट्री सिस्टम में आप नहीं बना सकते। डेबिट क्रेडिट बराबर डबल एंट्री सिस्टम में आपको बना के मिलेगा। हर फाइनेंशियल ईयर का आपको बनाना है जिसपे ट्रू एंड फेयर व्यू मिलेगा कंपनी के अफेयर्स का और उसके ब्रांचेस का भी। बताना चाहता हूं ये थोड़े से कुछ पॉइंट्स ध्यान रखने वाले हैं। बाकी अगर आप देखोगे तो ऐसे यूजुअल पॉइंट है जिसमें समझाने जैसा नहीं है। अब मैं उसमें क्या समझाऊं कि डबल एंट्री सिस्टम में बनाना है, अब मैं उसमें क्या समझाऊं कि भाई ट्रू एंड फेयर व्यू रहना चाहिए आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट का। डेफिनेटली लॉ मेकर ये चाह रहा है कि भाई जो भी आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, इनकम, इनकम और एक्सपेंस का जो सारा बैलेंस शीट और ये सब बनेगा वो आपका ट्रू एंड फेयर व्यू होना चाहिए, उस पर आप कोई गलत इंफॉर्मेशन ना दो। ये कानून आपको खुद ही बोल रहा है। क्यों? अल्टीमेटली पर्पस यही कि ट्रांसपेरेंसी बना के रखना शेयर होल्डर और कंपनी के बीच में फाइनेंस के रिलेटेड जो पैसे लगे उससे संबंधित। अब एक क्वेश्चन जो मुझे लगता है कि लॉ मेकर एग्जामिनर पूछ सकता है वो ये है कि क्या कंपनी इलेक्ट्रॉनिक मोड में अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट और बुक्स ऑफ अकाउंट को बना सकती है, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। अब जितना भी अब तक मैंने आपको पढ़ाया, कोई बड़ी बात नहीं, इंस्टीट्यूट आपको बोल देगा कि भाई सामने वाली कंपनी सिंगल एंट्री में बना रही है, बुक्स ऑफ अकाउंट बना सकती है क्या, बताओ वैलिड है क्या। या आपको पूछ लेगी कि कंपनी ना अपना जो रज ये है बुक्स ऑफ अकाउंट वो कहीं रजिस्टर्ड ऑफिस छोड़ के कहीं और रख रही है, रख सकती है क्या, तो आपको ये प्रावधान बताना है। तीसरा क्वेश्चन आपको एग्जामिनर जो पूछ सकता है कि क्या इलेक्ट्रॉनिक मोड में आप books of account financial statement बना सकते हो क्या, तो आप बना सकते हो, लेकिन आपको रूल थ्री फॉलो करना पड़ेगा और रूल थ्री में कुछ कंडीशंस है, मैं एक एक करके कंडीशन में जाऊंगा। अगर आप उन कंडीशंस को पूरा करते हो तो आप चाहो तो इसको इलेक्ट्रॉनिक मोड में भी बना सकते हो, यानी कि ये जो कागजी कार्यवाही है इसको आप बंद करके आप इलेक्ट्रॉनिकली लैपटॉप या डेस्कटॉप जहां पे भी आप बना सकते हो। सबसे पहली कंडीशन ये है कि अगर कंपनी को इलेक्ट्रॉनिक मोड में बनाना है books of accounts financial statement, तो सबसे पहली कंडीशन ये है कि वो books of accounts financial statement accessible होना चाहिए इंडिया में।
यानी कि जब जब जरूरत लगी ना, so as to be usable for subsequent reference. यानी कि कहने का मतलब क्या है, मान लो भाई साहब आप इलेक्ट्रॉनिक मोड में बना तो रहे हो, लेकिन आप ये पूरा डेटा एक क्लाउड स्टोरेज में रखते हो। क्लाउड स्टोरेज का मतलब क्या होता है, आप इंटरनेट में एक स्पेस ले लेते हो, वहां पे पूरा आपका डेटा चलते रहता है, बनता तो है लेकिन रखते आप वहां पे हो किसी क्लाउड स्टोरेज में, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक मोड में है। अब बात यह आ रही है भाई और बहनों, अगर वो क्लाउड स्टोरेज इंडिया का है, मतलब इंडिया में अगर है तुरंत एक्सेसिबल है। अगर मान लो वो क्लाउड स्टोरेज कहीं इंडिया के बाहर लोकेटेड है, बराबर, अब मे भी प्रॉब्लम हो सकती है कि आप उसको एक्सेस ना कर पाओ इमीडिएटली जब जब आपको जरूरत लगे। अरे तो भाई जब जब हमको जरूरत लग रही, जब जब हमको फाइनेंशियल स्टेटमेंट दिखाना है, मान लो मेंबर या डिबेंचर होल्डर या जो भी बोलता है कि दिखाओ, तो आप कैसे दिखाओगे अगर वो एक्सेसिबल नहीं है? आप रखो ना इलेक्ट्रॉनिक मोड में, लेकिन इंडिया के अंदर जब चाहे तब उसको बार बार रेफर करने के लिए वो एक्सेसिबल होना चाहिए, वो अवेलेबल होना चाहिए। पहली बात है ये। दूसरा, आपको उस फॉर्मेट में उसको रिटेन करना है जिस फॉर्मेट में वो ओरिजिनली था, presenting accurately the information generate, sent और रिसीव्ड। अब ये क्या बात है, जब भी आप कोई सॉफ्टवेयर पायरेटेड यूज करते हो ना, आप फीड करोगे एंट्री ओरिजिनल, वो थोड़े टाइम पे गड़बड़ हो जाती है पूरी। क्यों? क्योंकि आप पायरेटेड वर्जन यूज कर रहे हो। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि वो इंफॉर्मेशन जो है बुक्स ऑफ अकाउंट की आप रिटेन कर पाओ ओरिजिनल जिस फॉर्म में वो जनरेट हुई थी। तीसरा, इंफॉर्मेशन रिसीव जो हुई ब्रांचेस से उसको आप अल्टर नहीं करोगे, अनअल्टर रहेगा, ओरिजिनल फॉर्म में रहेगा। जो भी मोड में, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक मोड जब आप कर रहे हो तो वहां पे एक सिस्टम होना चाहिए कि आप इसको सही तरीके से स्टोर कर पाओ, जब चाहे आप इसको रिट्राइव कर पाओ। यानी कि मान लो कुछ डिलीट हो जाता है तो वो रिट्राइव भी होने की कैपेबिलिटी में होना चाहिए। डिस्प्ले और print out as audit committee और बोर्ड में डिम फिट, ये सबकी कैपेबिलिटी होनी चाहिए उस पर, उस इलेक्ट्रॉनिक मोड के मीडियम में वो स्टोर होना चाहिए, रिट्राइव होना चाहिए, डिस्प्ले और प्रिंट आउट सब हो, हो सकता है। एंड आप उसको डिस्पोज ऑफ नहीं करोगे, अनयूजेबल नहीं करोगे जब तक लॉ उसको परमिट नहीं करता। जनरली आपको ये आठ साल तक बनाना होता है, आठ साल के बाद आप चाहे तो उसको डिस्पोज कर सकते हैं, लेकिन आप उसको इलेक्ट्रॉनिक मोड में जो बना रहे हो आठ साल नहीं हुए, वो विद इन आठ चल रहा है, आप उसको डिस्पोज नहीं कर सकते। आपको आरओसी को एनुअली बताना है कि आपका सर्विस प्रोवाइडर कौन है, यानी कि कौन सा सॉफ्टवेयर यूज करके आप इलेक्ट्रॉनिक मोड में बुक्स ऑफ अकाउंट्स बना रहे हो, उसका आईपी एड्रेस क्या है, उसका लोकेशन क्या है सर्विस प्रोवाइडर का। और अगर आप क्लाउड सर्विस यूज कर रहे हो जैसे मैंने आपको बताया, ठीक है, if maintain in the cloud cloud service, तो उसका एड्रेस बताओ, एड्रेस बाय सर्विस प्रोवाइडर, यानी कि क्लाउड का उसका एड्रेस क्या है, आईपी एड्रेस क्या है। अब पॉइंट ये भाई और बहनों, जितने भी पॉइंट मैंने आपको बताए हैं इस पे एज सच कुछ समझाने का नहीं है। आप, आप अगर एक पर्पस समझ के लगोगे कि भाई ई मोड में बना रहे हो तो इन चीजों को फॉलो करना है कि कभी भी वो डिलीट हो जाए, रिट्राइव होना चाहिए, ओरिजिनल फॉर्मेट में मेंटेन करो, एक्सेसिबल होना चाहिए, आरओसी को एनुअली ये सारी बात बतानी पड़ेगी। और एक लास्ट पॉइंट, जो बैकअप रहेगा उसका बुक्स ऑफ अकाउंट का, अगर आप इलेक्ट्रॉनिक मोड में मेंटेन कर रहे हो तो उसका जो सर्वर है वो इंडिया में होना चाहिए। होता है ना कि भाई मेन सर्वर किधर है, वो इंडिया में होना चाहिए, वो बाहर नहीं होना चाहिए। क्या कारण है इन सब ये रिस्ट्रिक्शंस लगाने का? कारण इज वेरी सिंपल। अरे हम चाहते हैं कि भाई जब भी जरूरत लगे ना तब देख सके, सिर्फ books of account share holder थोड़ी देखेंगे। कभी इनकम टैक्स अथॉरिटी को लगा या सेबी को लगा या सेंट्रल गवर्नमेंट को लगा कि कंपनी टैक्स इवेजन भी कर रही है, वो भी कभी आ सकती है चेक करने। तो अगर वो रिमेन एक्सेसिबल नहीं है, सर्वर कहीं बाहर है, आपने बाहर ही लोकेट करके रखा है, तो बाधाएं आ सकती है। तो इलेक्ट्रॉनिकली भी मेंटेन करना है तो ये सारी चीजों को समझ के चलना पड़ेगा। तो अगर आप देखोगे, ठीक है, एक कंडीशन और यहां पे रह गई छोटी सी, capable of being displayed in legible form. Legible form यानी कि भले आप इलेक्ट्रॉनिक मोड में बना रहे हो बट एकदम उसका फॉन्ट चीटी जैसा रखोगे तो कैसे दिखेगा, वो लेजिबल फॉर्म में होना चाहिए, उस लैंग्वेज में होना चाहिए जो आप पढ़ते हो आमतौर पे, और दिखाई भी देना चाहिए, फॉन्ट छोटा नहीं रहना चाहिए। अब अगर आप इस सेक्शन में देखोगे तो इस सेक्शन में कुछ भी नहीं था। 128 आपको बोल रहा है books of accounts of financial statement और रेलिवेंट बुक्स एंड पेपर आपको मेंटेन करके रखना है, या तो रजिस्टर्ड ऑफिस पे या तो अदर प्लेस जो बोर्ड डिसाइड करता है। लेकिन अगर आप किसी अदर प्लेस पे रखते हो तो जब ने बोर्ड, जब से बोर्ड ने रिजोल्यूशन पास किया वहां से 7 दिन के अंदर आपको आरओसी को एओसी 5 के अंदर वो नया एड्रेस बताना है। एक्रूअल बेसिस पे बनाना है, ठीक है जी, डबल एंट्री सिस्टम में बनेगा, हर फाइनेंशियल ईयर का बनेगा, ट्रू एंड फेयर व्यू देना पड़ेगा, और इलेक्ट्रॉनिक मोड में अगर मेंटेन करना है तो ये सारी चीजें आपको फॉलो करनी पड़ेगी। That's it. इसमें क्वेश्चन किस पे बन सकता है? प्लेस ऑफ कीपिंग में बन सकता है, अक्रूअल मोड में बनेगा या कैश बेसिस में बनेगा या सिंगल या डबल एंट्री में बनेगा, इस पे बन सकता है। और या तो ये सब में ना बने तो इस पे तो आराम से बन सकता है कि अगर कंपनी इलेक्ट्रॉनिक मोड में मेंटेन करना चाहती है बुक्स ऑफ अकाउंट तो अपने को कौन कौन सी चीजों को ध्यान पे रखना पड़ेगा, तो ये सारी चीजें ध्यान पे रखनी है जो मैंने आपको बताया। आगे बढ़ के लेते हैं। अब बोल रहा है बुक्स ऑफ अकाउंट की अगर आपको इंस्पेक्शन करना है तो बुक्स ऑफ अकाउंट जो इंडिया में मेंटेन हुई है वो ओपन फॉर इंस्पेक्शन है at the registered office of the company और other place in India. Registered office में कर लो या तो अदर प्लेस में, तो वहां पे कर लो, ये तो ओपन रहेगा इंस्पेक्शन के लिए। अगर आपको सब्सिडरी के बुक्स ऑफ अकाउंट, कंपनी है उसकी सब्सिडरी है, उसके बुक्स ऑफ अकाउंट को इंस्पेक्ट करना है तो केवल वही व्यक्ति सब्सिडरी के बुक्स ऑफ अकाउंट्स को इंस्पेक्ट कर सकता है जो व्यक्ति को बोर्ड के द्वारा ऑथराइज किया गया। ठीक है जी।
और पॉइंट ये है कि ये बुक्स ऑफ अकाउंट कौन इंस्पेक्ट कर सकता है, तो बोले by director during business hours. तो जो भी मेंटेन इंडिया में है उसको आप ओपन है वो इंस्पेक्शन के लिए, registered office of the company other place में कौन इंस्पेक्ट करेगा, director during business hours. Sir share holder और ये सारे लोग नहीं करेंगे, उनको तो हम स्टेटमेंट भेजेंगे। कंपनी का जब एजीएम का नोटिस जाता है ना, तब हमको उस, उनको भेजना रहता है, है उसके प्रोविजंस है, कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, पढ़ेंगे उसको। तो ये डायरेक्टर इंस्पेक्ट कर सकता है ड्यूरिंग बिजनेस आवर्स। सब्सिडरी का अगर है तो केवल वही व्यक्ति इंस्पेक्ट कर सकता है जिस व्यक्ति को बोर्ड ने ऑथराइज किया है। अब यदि आपके books of accounts outside India maintained है, कोई ब्रांच होगी आउटसाइड इंडिया, कोई सब्सिडरी होगी, उसको भी अगर इंस्पेक्ट करना है तो सिर्फ डायरेक्टर खुद कर सकता है, ना तो उसका कोई एजेंट, ना तो कोई उसका रिप्रेजेंटेटिव, ना तो उसका कोई अटॉर्नी। डायरेक्टर खुद इंस्पेक्ट कर सकता है उन अकाउंट्स को जो बाहर बने हुए। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, डायरेक्टर को रिटर्न रिक्वेस्ट देनी पड़ेगी कि कौन सी जानकारी वो लेना चाहता है, ठीक है, और कौन से समय की कौन सी जानकारी लेना चाहता है और कौन से पीरियड की लेना चाहता है वो बताना पड़ेगा। कंपनी को वो पंद्रह दिन के अंदर, जब से डायरेक्टर रिक्वेस्ट कर रहा है वहां से पंद्रह दिन में सबमिट करनी है, ठीक है। Summarise returns of books of account shall be sent to registered office at quarterly intervals, और रजिस्टर्ड ऑफिस में उसको रखा जाएगा जो कि ओपन रहेगा for inspection by director. Point ये है, आउटसाइड इंडिया जो बना हुआ है डायरेक्टर रिक्वेस्ट करेगा तो मिलेगा ही, साथ साथ में उसके summarise returns books of account के रजिस्टर्ड ऑफिस में भी आएंगे क्वार्टरली इंटरवल्स में, और उसको डायरेक्टर इंस्पेक्ट कर सकता है। सबसेक्शन फोर अपने को कहता है जो भी कंपनी के ऑफिसर और एम्प्लॉय हैं वो असिस्टेंस देंगे in connection with the inspection, यानी कि डायरेक्टर ने जो जो इंफॉर्मेशन मांगी है इनका दायित्व बनता है ऑफिसर एंड एम्प्लॉयज का, वो इंफॉर्मेशन उसको देने का पूरा वो हेल्प करेंगे, असिस्ट करेंगे। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कम से कम आठ साल तक आपको बना के रखना है, minimum eight years immediately preceding financial year के आपको ये बुक्स ऑफ अकाउंट प्रिजर्व करना है। लॉन्गर पीरियड के लिए भी आपको सेंट्रल गवर्नमेंट डायरेक्शन दे सकती है। एक चैप्टर है, चैप्टर नंबर फोर्टीन, इन्वेस्टिगेशन वाला चैप्टर है। अगर वहां पे सेंट्रल गवर्नमेंट आपको ऑर्डर करती है कि आपको आठ साल नहीं, आप तो पंद्रह साल बनाओगे, बीस साल बनाओगे, पच्चीस साल बनाओगे, तो उतना बनाना पड़ेगा अगर ऑर्डर आता है तो, नहीं तो आठ साल इमीडिएटली प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर को छोड़ते हुए, ठीक है। चलिए चलिए आगे बढ़ के लेते हैं। उसके बाद सिक्स नंबर का जो सबसेक्शन है, फाइन और पनिशमेंट की जो बात कर रहा है, जिसमें पनिशमेंट में आपको कट लगा मिल रहा है, तो जहां पे अगर आपको दिख रहा है मैक्सिमम वन ईयर की इंप्रिजनमेंट, अब उस इंप्रिजनमेंट को हटा दिया गया है, ठीक है जी। तो अब बात आती है कि फाइन किसको किसको लगेगा, who are the responsible person in books of accounts के लिए। तो एमडी, Whole time director in charge of finance, whole time director production का भी होता है, मार्केटिंग का भी होता है, लेकिन यहाँ पे फाइनेंस वाले को रिस्पॉन्सिबल माना है, सीएफओ, और जो भी व्यक्ति बोर्ड के द्वारा ऑथराइज हुआ होगा। पहले यहाँ पे लिखा था कि इनको जेल भी हो सकती, लेकिन अब बोला है मिनिमम पचास हजार का फाइन और मैक्सिमम पांच लाख का इनको क्या लगेगा, फाइन लगेगा। ठीक है सर, ये था सेक्शन नंबर 128। शुरुआत ही इस चैप्टर की यहां से होती है, इसलिए मैंने पढ़ाया। एज सच उतना इंपॉर्टेंट सेक्शन नहीं है जितना इंपॉर्टेंट आगे के जो सेक्शंस है वो है। ठीक है, अब अपन बढ़ते सेक्शन नंबर 129 पे, इसको समझ के लेते क्या, इसके ऊपर क्वेश्चंस भी बने हुए हैं। 129 बात करता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट की। फाइनेंशियल स्टेटमेंट का सबसे पहले जो फॉर्म है वो होता है फॉर्म नंबर एओसी 4। जैसे कि हमने 128 में भी पढ़ा कि भाई books of account, financial statement और relevant books and paper true and fair view देनी चाहिए। अब 129 में उसी को थोड़ा सा इलेबरेट करके बताया अपने को कि भाई कैसे ट्रू एंड फेयर व्यू देगा। तो जो भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपको दिए अंडर सेक्शन 133, शेड्यूल 3 फॉलो करना है आपको कंपनीज एक्ट 2013 का, और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, ये सब जब आप कंप्लाई करोगे तो उससे ट्रू एंड फेयर व्यू निकल के आएगा। And true and fair view का सिंपल सा मतलब ये है, एक एक कच्चा चिट्ठा पाई पाई का हिसाब देना है, that is a true and fair view. आपको ये सारी चीजों को कंप्लाई करना है। अब ये एक रटा हुआ पॉइंट है कि भाई ये, ये कंप्लाई करोगे ट्रू एंड फेयर व्यू मिल जाएगा। असल में क्वेश्चन कहां से पूछा जा रहा है फाइनेंशियल स्टेटमेंट वाले सेक्शन के ऊपर, वो ये है कि मान लो इंश्योरेंस कंपनी है, बैंकिंग कंपनी है, इलेक्ट्रिसिटी कंपनी है, आपको पता होगा इनके लिए खुद के, इनके खुद के एक्ट बने हैं, ठीक है। अब इनके जो खुद के एक्ट बने हुए हैं, जैसे बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट है, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी का अपना एक एक्ट है, तो अगर इनके जो स्पेसिफिक एक्ट हैं उस पे कोई अलग तरीके से फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने के लिए बोला है, जहां पे ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और ये शेड्यूल 3 एप्लीकेबल नहीं होता, यानी कि ये कुछ और बात बोलता है, वो कुछ और बात बोलता है, ये कुछ अलग फॉर्मेट में बनाने बोल रहा है, वो कुछ अलग फॉर्मेट में बनाने बोल रहा है, इनके रिस्पेक्टिव एक्ट में। किनके रिस्पेक्टिव एक्ट में? ऐसी कंपनी जो बैंकिंग कंपनी है, इलेक्ट्रिसिटी कंपनी है, इंश्योरेंस कंपनी है, ठीक है, for which financial statement specified in the respective act, उनका दिया हुआ है, फॉर्मेट दिया हुआ है कि आपको इसमें बनाना है। अब उनका फॉर्मेट अलग है, हमारा फॉर्मेट अलग है, यानी कि कंपनीज एक्ट का। तो अगर आप ध्यान देंगे तो मैं प्रोविजो पढ़ रहा हूं, प्रोविजो का मतलब क्या है? एडिशनल इंफॉर्मेशन। कुछ क्या एडिशनल इंफॉर्मेशन? भाई पहले तो बोला ट्रू एंड फेयर व्यू रहेगा, कैसे जब आप कंप्लाई करोगे इन चीजों को, लेकिन electricity company, insurance company, banking company जिनका खुद का एक फॉर्मेट है, खुद का एक फॉर्मेट है, for which form of financial statement specified in the respective act, और ये अलग फॉर्म बता रहा है और ये अलग फॉर्म बता रहा है, तो बोले कोई दिक्कत नहीं है, इनके ऊपर ये एप्लीकेबल नहीं है। क्या एप्लीकेबल नहीं है? ये एप्लीकेबल नहीं है कंप्लाई करने के लिए, ये वाली चीज। ऐसा नहीं है कि इनको ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं देना है, ट्रू एंड फेयर व्यू दो, लेकिन अपने फॉर्म के हिसाब से दो। ये स्टैंडर्ड्स और शेड्यूल 3 आपके ऊपर एप्लीकेबल नहीं है। यानी कि कल को अगर ये कंपनी अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट अपने रिस्पेक्टिव एक्ट के फॉर्मेट के हिसाब से आपको पेश कर रही है, जिसपे कुछ इंफॉर्मेशन मिसिंग है, क्यों? अब यहाँ पे जो इंफॉर्मेशन मांगी थी इस पे, इस पे, इस पे, ये हम फॉलो नहीं कर रहे, हम तो अपना फॉलो कर रहे हैं। तो वहाँ जो इंफॉर्मेशन मांगी वो हमारे में नहीं थी देने की, हमारे देने में कंपल्सन नहीं थी, तो हम बिल्कुल भी इसको नॉन कंप्लायंस नहीं मानेंगे, क्योंकि आपका स्पेसिफिक एक्ट आपको कुछ फॉर्मेट बता रहा है जिसपे हमारे फॉर्मेट और आपके फॉर्मेट में भाई कुछ, अ, वो है, यानी कि मिलता जुलता नहीं, हमारे में वो नहीं, हमारे में वो पूछ रहा है, आपके में नहीं पूछ रहा है वो इंफॉर्मेशन। इसका मतलब ये नहीं कि आपने नॉन कंप्लायंस किया। तो देखो लिखा हुआ है shall not be treated as not disclosing true and fair view if they do not disclose any matter which are not required to be disclosed by their respective act. उनके respective act में वो इंफॉर्मेशन नहीं मांगी हुई है जो आपके में मांगी हुई है, तो वो अपना फॉलो कर रहे हैं। अब ये हो गई एक बात। हर एनुअल जनरल मीटिंग में बोर्ड को मीटिंग में फाइनेंशियल स्टेटमेंट रखना उस फाइनेंशियल ईयर के, तो बड़ी रटने वाली और रटी हुई बातें हैं। अब जो मेन बात आती है सबसेक्शन 3 में, 1 हो गया, 2 हो गया कि भाई हर एनुअल जनरल मीटिंग में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को फाइनेंशियल स्टेटमेंट रखना है मीटिंग के बीच में। बात आती है सबसेक्शन 3 की, जिसपे क्वेश्चन पूछता भी है और पूछने की संभावना भी है। एक बार के लिए इस पे भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि भाई ये बैंकिंग इंश्योरेंस वाले लोग फॉलो नहीं कर रहे तो क्या ये वैलिड रहेगा, तो आप कह सकते हो कि हाँ भाई वो अपने रिस्पेक्टिव एक्ट के फॉर्म को फॉलो कर सकते हैं। Subsection 3 of this section is very important, ध्यान से समझना। बोला है कि अगर कंपनी की एक या उससे ज्यादा सब्सिडरी है या एसोसिएट है, तो वो कंपनी जो खुद होल्डिंग बनी हुई है और उसके अंदर एक से ज्यादा सब्सिडरी है या एसोसिएट है वो, तो वो कंपनी को सिर्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट अपना नहीं बनाना है, उसको साथ-साथ में अपनी सब्सिडरी का भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना है, जिसको हम नाम देते हैं कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट। क्योंकि आपकी वो सब्सिडरी है तो आपको कंसोलिडेट करके बनाना है। पेड अप कैपिटल अपना तो लेंगे, साथ में उनका भी पेड अप कैपिटल लेंगे, कंसोलिडेट करके पूरा एक पिक्चर दिखाना है, क्योंकि अल्टीमेटली आप उसके कंट्रोलिंग कंपनी हो। तो कंपनी की अगर वन और मोर सब्सिडरी है या एसोसिएट है तो इट शैल, देखो क्या लिखा है, in addition to financial statement, financial statement के साथ साथ तो इधर जाएगा कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना है सारी सब्सिडरी का और एसोसिएट का। सर फॉर्म क्या रहेगा? सेम फॉर्म रहेगा AOC 4, consolidated financial statement का भी AOC 4, फाइनेंशियल स्टेटमेंट का भी AOC 4। ठीक है सर, समझा। साथ में अपने को बोला है कि ये तो आप बनाओगे, अब देखो क्या हो जाएगा, आपने पेड अप कैपिटल मान लो दिखा दी 1 करोड़ रुपए की, दोनों की मिला के होल्डिंग और सब्सिडरी की। अरे अब इसमें सब्सिडरी का कितना पेड अप है ये कैसे पता चलेगा? तो बोले आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट अपना भी बनाओगे, आप अपनी सब्सिडरी के लिए कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी बनाओगे, और आप, आप यानी कि कंपनी एक सेपरेट स्टेटमेंट बनाएगी जिसपे सैलिएंट फीचर्स होंगे financial statement of subsidiary and associates, और उसका फॉर्म होगा एओसी वन। तो ये क्यों अलग से बोला है कि सेपरेट एक स्टेटमेंट बनाना है जो सैलिएंट फीचर्स बताएगा, महत्वपूर्ण बिंदु बताएगा। क्यों? अरे कंसोलिडेटेड देख के ये कैसे पता चलेगा कि इसमें सब्सिडरी का पेड अप कितना है, उसकी लायबिलिटी क्या है, उसके एसेट क्या है। तो उसका एक महत्वपूर्ण बिंदु अलग बना दोगे, सैलिएंट फीचर्स अलग बना दोगे सब्सिडरी और एसोसिएट का। तो कंपनी जो किसी दूसरी कंपनी की होल्डिंग है उसको खुद का फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना है, उसको कंसोलिडेटेड बनाना है अपनी सब्सिडरी का, और साथ साथ में एओसी वन के अंदर आपको सैलिएंट फीचर्स भी देने अपने सब्सिडरी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट का और एसोसिएट के फाइनेंशियल स्टेटमेंट का, और ये भी आपको, अ, ले डाउन करना है the same in the AGM along with financial statement. जैसे कि यहाँ पे हम कर रहे थे ना, बोर्ड यहाँ पे पेश कर रहा था, वैसे ही कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट और salient features of the financial statement आपको पेश करना है। तो सबसेक्शन थ्री के ऊपर क्वेश्चन बन सकता है। अब नीचे अपने को कुछ बातें बोली है, इसको मैं फटाफट फटाफट कवर करके लूंगा क्योंकि ये थोड़ी सी यूजुअल चीजें हैं। जैसे कि अपने को बोला सबसेक्शन फोर पे कि जब आप प्रिपेयर करोगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट, अडॉप्ट करोगे और ऑडिट करोगे financial statement of holding company का, ठीक है, यही, यही प्रोविजन जो आप प्रिपेयर करते समय जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो कर रहे हो, स्केड्यूल फॉलो कर रहे हो, तो जब आप अपनी होल्डिंग कंपनी यानी कि कंपनी जब अपना बना रही है, अडॉप्ट कर रही है, ऑडिट कर रही है, सेम तरीके से ही जितने भी प्रावधान आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट को बनाने के लिए लगे मुतातिस मुटंडिस, वो सीएफएस के लिए भी लगेंगे, यानी कि कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट के लिए भी लगेंगे। ठीक है जी। अब थर्ड वाला जो है अपने को प्रोविजो बोल रहा है कि किसको कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने की जरूरत नहीं, फटाफट करूंगा। ऐसी कंपनी जो होली ओन्ड सब्सिडरी है या चलो पार्शियली ओन्ड भी है, उनने अपने मेंबर से कंसेंट ले ली है कि भाई हम सीएफएस नहीं बनाएंगे, मत बनाओ। कंपनी जिसके सिक्योरिटीज लिस्टेड नहीं है, ना तो इंडिया में ना तो आउटसाइड इंडिया में, मत बनाओ। अल्टीमेट इंटरमीडिएट होल्डिंग कंपनी जो है ना, अल्टीमेट और intermediate holding company file CFS with ROC. अब इसका मतलब क्या है समझना, मान लो ए है, बी है, सी है, डी है। ए जो है वो अल्टीमेट होल्डिंग है, ठीक है। अगर ए बी का, सी का, डी का सबका सीएफएस बना लेती है, बराबर है क्या, तो बी को जो है सी के लिए बनाने की जरूरत नहीं, सी को जो है डी के लिए बनाने की जरूरत नहीं। अगर अल्टीमेट होल्डिंग जो है वो नीचे वालों को बना लेती है तो ये बी सी को सीएफएस बनाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब सबसेक्शन सिक्स में कह रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है, वो किसी भी क्लास ऑफ कंपनी को पब्लिक इंटरेस्ट में इस प्रोविजन से, फाइनेंशियल स्टेटमेंट के प्रोविजन से एग्जम्पशन दे सकता है। पनिशमेंट की और फाइन की अगर बात करूं तो यहां पे अभी भी एक साल की इंप्रिजनमेंट अभी भी है। कौन-कौन व्यक्ति है, तो मैनेजिंग डायरेक्टर है, whole time director in finance, CFO, other person authorised by board, और in the absence of any other person जितने भी डायरेक्टर है वो सब जिम्मेवार होंगे, ठीक है।
तो बात यह है भाई साहब, एमडी तो जिम्मेवार है ही है, whole time director in finance जिम्मेवार है ही है, सीएफओ जिम्मेवार है ही है, और कोई भी पर्सन जो बोर्ड के द्वारा ऑथराइज्ड है, बराबर है क्या, और in absence of any other person, जो अदर पर्सन मान लो ऑथराइज नहीं था, तो जितने डायरेक्टर हैं वो सब जिम्मेवार रहेंगे। एक साल की जेल हो सकती है, फाइन मिनिमम पचास हजार, मैक्सिमम पांच लाख, या तो दोनों भी लग सकता है। ठीक है सर। अब बाकी कुछ चीजें मिसलिनियस है जो मैंने स्किप कराई है। अब अपन बढ़ते हैं सेक्शन नंबर 130 में, और ये वाला सेक्शन करने के बाद अपन कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, उसके बाद आगे के प्रोविजंस को समझेंगे, फिर उनके सॉल्व करेंगे। यहां तक पहले चीजों को समझेंगे, उसके बाद आगे के क्वेश्चन करेंगे। तो ध्यान से समझना। 130 अपने को क्या बोलता है, अपने 128 कर लिया, ठीक है, हमने 129 कर लिया, 128 बुक्स ऑफ अकाउंट्स की बात करता है, 129 बात करता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट की, 130 में अपन आ रहे हैं जो कि बात कर रहा है reopening of accounts on courts और ट्राइब्यूनल्स ऑर्डर, यानी कि कंपनी के अकाउंट्स को आप वापस खुलवाओगे, वापस खुलवाओगे, गलत तरीके से बनाए, लेकिन उसके लिए ट्राइब्यूनल और कोर्ट का आपके, आ, आपको ऑर्डर लेना पड़ेगा। अब ये सेक्शन क्या बोलता है, क्या पर्पस है, समझना। सबसे पहले इनकम टैक्स अथॉरिटी, दूसरा सेबी, दूसरा सेंट्रल गवर्नमेंट, या और कोई भी रेगुलेटरी बॉडी, कोई भी रेगुलेटरी बॉडी, बहुत सारी रेगुलेटरी बॉडी है, ठीक है, या कोई भी अथॉरिटी, अथॉरिटी यानी कि मतलब कोई कमिश्नर हो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का, और कोई भी पर्सन कंसर्न हो, इनको ऐसा लगता है कि कंपनी ने अपने कुछ पिछले साल के जो अकाउंट्स मेंटेन किए हैं वो फ्रॉडुलेंट मैनर पे है, ये जो है फ्रॉडुलेंट मैनर पे है, और कंपनी का जो बिजनेस है, affairs of company were mismanaged during the relevant period, गलत तरीके से किया, कुछ तो गड़बड़ हुआ है, कुछ तो धांधली हुई है। अल्टीमेटली जो भी कंसर्न अथॉरिटी है, जैसे सेबी को लग रहा है नहीं दाल पे कुछ काला है, आईटी इनकम टैक्स अथॉरिटी को लग रहा है दाल पे कुछ काला है, जीएसटी ऑफिसर को मान लो लग रहा है कि कंपनी जीएसटी पे नहीं कर रही है, और वो चाहते हैं कि कंपनी के पिछले अकाउंट्स को खुलवाया जाए, हमको उस पर डाउट लग रहा है, उनको एक डाउट आ रहा है कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे वो भरोसा नहीं कर पा रहे। तो 130 कहता है एप्लीकेशन कर दो CG, income tax authority, SEBI, other statutory regulatory body या अथॉरिटी, या कोई भी पर्सन कंसर्न जिसको डाउट आ रहा है कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, क्यों, या तो फ्रॉडुलेंट मैनर में बनाए या कंपनी के अफेयर मिसमैनेज हुए जिसकी वजह से एक डाउट आ रहा है, हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट में भरोसा नहीं कर पा रहे किसी भी कारणवश। तो ये लोग एप्लीकेशन करेंगे कोर्ट को और ट्राइब्यूनल को। कौन लोग ये सबके सब करेंगे क्या? नहीं, जिनको अपने संबंधित पर्पस से लग रहा है कि नहीं हमको डाउट आ रहा है, ऐसा नहीं कि सबके सब और और लिखा हुआ है अगर आप देखोगे तो।
तो ये अप्लाई करेंगे कोर्ट को, ये अप्लाई करेंगे ट्राइब्यूनल को और उनसे परमिशन मांगेंगे कि भाई हम कंपनी के पिछले अकाउंट्स को खुलवाना चाहते हैं। अब जब तुम कोर्ट को आवेदन दोगे ना, तो कोर्ट क्या करेगा, कोई भी ऑर्डर पास करने से पहले इनको नोटिस देगा। अब कोर्ट का जो भी प्रश्न होगा, क्वेश्चन होगा कि भाई क्यों करना चाहते हो, तुम्हारे को ऐसी कौन सी बात से लगा कि तुम उन पर रिलाई नहीं कर पा रहे हो, तो वो कंसर्न्ड अथॉरिटी को जिससे भी एप्लीकेशन आए उनको नोटिस देगा और उनसे पूछेगा कि भाई क्यों करवाना चाहते हो, थोड़ा सा एलैबोरेट करो, डिटेल दो। अब उनका रिप्लाई आएगा, तो रिप्लाई जो भी आएगा, जो भी उनका रिप्रेजेंटेशन रहेगा गवर्नमेंट और अथॉरिटी का, उसको कंसिडर करेंगे। कौन? कोर्ट और ट्राइब्यूनल। कंसिडर करने के बाद अगर उनको उचित लगता है तो वो ऑर्डर पास कर देंगे, रिकास्ट करो बोले इनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट को वापस बनाओ। The order then pass order for revision और रिकास्टिंग। रिवीजन यानी कि ज्यादा गलती नहीं थी, कहीं कहीं त्रुटि थी उनको सुधारो, या तो पूरा बनवाना है ना उनका फाइनेंशियल स्टेटमेंट पिछले सालों का पूरा बनवा लो और उनका ऑर्डर फाइनल रहेगा। कोर्ट ने एक बार ऑर्डर दे दिया तो फाइनल है। बस एक चीज आपको ध्यान पे रखनी है, ये जो ऑर्डर कोर्ट पास करेंगे किसी भी कंसर्न अथॉरिटी के द्वारा, ये ज्यादा से ज्यादा आठ इमीडिएटली प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का हो सकता है। ठीक है, eight financial year immediately after preceding current financial year, यानी कि जिस फाइनेंशियल ईयर में आपने अप्लाई किया और ऑर्डर आया उसको छोड़ के पीछे आठ साल, उससे और बियॉन्ड नहीं जा सकते। ठीक है, अगर उससे और बियॉन्ड जाना है, अगर ऑर्डर ऐसा पास हो गया अंडर सेक्शन 128, तो फिर हम बुक्स ऑफ अकाउंट को आठ साल से ज्यादा का भी देख सकते हैं। ये कब की बात है? जैसे कि मैंने आपको बताया था 128 के अंदर अगर आपको ऑर्डर दिया कि आपको आठ साल से ज्यादा के लिए प्रिजर्व करना है तो आप लॉन्गर पीरियड के लिए भी ऑर्डर कर सकते हो। अगर वहां पे वो ऑर्डर दिया था तो आठ साल से ज्यादा के लिए अगर आपने इनको प्रिजर्व करने बोला था तो आठ साल से ज्यादा का फिर रिवीजन और रिकास्ट भी हो जाएगा। लॉजिक बड़ा सिंपल है, जब आपने लॉ पे ही लिख दिया कि तुमको आठ साल प्रिजर्व करना है तो भाई जितना जितना आठ साल बीतते जाएगा उतना उतना तो वो क्या करते जाएंगे, डिस्पोज, तो उतना तो उनके पास फाइनेंशियल स्टेटमेंट बचा ही नहीं है। जब उनके पास उतना फाइनेंशियल स्टेटमेंट बचा ही नहीं है तो आप कहां से उसको रिकास्ट करोगे? तो बोले तभी आप आठ साल के बियॉन्ड जा सकते हो जब इन्वेस्टिगेशन के दौरान आपने ऑर्डर दिया कि तुमको आठ साल से ज्यादा प्रिजर्व करना है, तो डेफिनेटली तुम रीओपनिंग और रिकास्टिंग के लिए तब जा सकते हो। समझा सर? क्वेश्चन आपको इस पे ही पूछेगा कि अप्लाई किया, हो सकता है कभी बोल दे कि भाई डायरेक्टली ऑर्डर बोल दिया कि भाई तुम्हारा रीओपन करो, तो आप बोल सकते हो कि डायरेक्टली ऑर्डर नहीं दे सकते जब तक ट्राइब्यूनल की परमिशन ना मिले। या हो सकता है लिखा है पंद्रह साल के पुराने अकाउंट्स को कर रहे हो तो आपको बताना पड़ेगा कि नहीं आठ साल से ज्यादा नहीं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। करवाऊंगा क्वेश्चंस, अब भी करवाऊंगा। तो वो हो गया 130। एक बार 131 मैं आपको बता देता हूं तो लिंकिंग हो जाएगी दोनों की। हालांकि मेरा मोटिव अभी इसको पढ़ाने का नहीं था, बट दोनों थोड़े से सिमिलर सेक्शन है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मैंने नोट पे एक बात लिखी कि कंपनी खुद से रीओपन और रिकास्ट नहीं कर सकती वॉलंटरी। यहाँ पे कौन, कोई डाउट आएगा कंसर्न अथॉरिटी को, एप्लीकेशन देंगे, वो कोर्ट का ऑर्डर आएगा तब होगा। लेकिन 131 ऑर्डर देता, ऑर्डर बोल रहा हूं, अथॉरिटी दे रहा है कंपनी को वॉलंटरी रिवीजन का। कंपनी चाहे तो खुद रिवाइज कर देगी, रिकास्ट नहीं। रिकास्ट का मतलब पूरा बनाना, रिवीजन का मतलब है कहीं कहीं कोई दिक्कत है, तो वो कौन सी दिक्कत है, तो देखो क्या लगा है। अगर ये डायरेक्टर को लगता है, कंपनी के डायरेक्टर को लगता है कि कंपनी का जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट और बोर्ड रिपोर्ट है वो 129 और 134 के हिसाब से हमने नहीं बनाया, ये बोर्ड को पावर दिया है कि भाई कंपनी के बोर्ड को लग रहा है, कंपनी के डायरेक्टर्स को लग रहा है कि भाई फाइनेंशियल स्टेटमेंट और बोर्ड रिपोर्ट जैसे लॉ कंप्लाई करके बनाना था नहीं बनाया, तो उनको अगर लगता है कि यार कुछ तो दिक्कत है, थोड़ी बहुत करेक्शन है, कुछ क्लरिकल मिस्टेक हो गए थे जिसके वजह से 8-10 लाख का कोई डिफरेंस आ रहा है, वो डिफरेंस हम रिवाइज कर लेंगे, सुधार लेंगे नए तरीके से, तो वो रिवाइज्ड बना सकते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट और बोर्ड रिपोर्ट वॉलंटरी अपनी मर्जी से। लेकिन कितने साल पुराना आप रिवाइज कर सकते हो, तो बोले in respect of any three preceding financial year, पिछले 3 साल से 3 प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का किसी का भी आप बना सकते हो after obtaining approval of tribunal. यहां पे भी खुद से नहीं कर सकते, ट्राइब्यूनल की परमिशन लो, और ट्राइब्यूनल भी तुमको परमिशन देने के पहले वो जो भी कंसर्न अथॉरिटी था उनको क्या देगा, नोटिस देगा कि भाई ये बोल रहे रिवाइज करना है, देखो तो जाके समझो, पहले तुम रिप्लाई करो, फिर अपन समझेंगे कि इनको अप्रूवल देनी की नहीं। ठीक, और अपने को ये वाली बात ध्यान रखनी है बस, बाकी इस पे कुछ नहीं रखा। आप एक बार में शैल नॉट बी प्रिपेयर्ड और file more than once in a financial year, एक साल में एक ही बार आप ये रिवीजन कर सकते हो, और जो भी आपने रिवाइज किया है आप बोर्ड रिपोर्ट में इसका पूरा डिस्क्लोजर दोगे कि भाई किस वजह से आपने रिवीजन किया, दैट्स इट। ये सेक्शन उतनी ही बात करता है। 131 हो गया, 130 हो गया। अब जितने भी हमने अब तक जितने भी हमने प्रोविजंस पढ़े हैं उसके बेसिस में हम लोग क्वेश्चन कर लेते हैं। आइए क्वेश्चन देखते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि 15 क्वेश्चन हमारे पास है, 15 क्वेश्चन जो है उस पे से out of that 15 question first question अपने को पहले करके लेना है, फिर क्वेश्चन नंबर 8 करेंगे। तो जैसे जैसे मैंने सेक्शन पढ़ा है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको क्वेश्चन करवा रहा हूं, ध्यान से समझिएगा। लिखा हुआ है दिया लिमिटेड है, इनकॉर्पोरेट हुई है under the provision of companies act 2013, दो सब्सिडरीज है उसकी, एक जय लिमिटेड और एक विजय लिमिटेड। तीनों के तीनों कंपनी ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट तो प्रिपेयर किया 31 मार्च 2021 के लिए। Examining the provision of companies act, explain in what manner subsidiaries जो है जय लिमिटेड और Vijay limited shall prepare their balance sheet and profit and loss account. अब अपने को क्या बोल रहे हैं, तीनों ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट तो बनाया है, आप कंपनीज एक्ट के प्रोविजंस के हिसाब से ये बताओ कि जय लिमिटेड और विजय लिमिटेड को किस तरीके से बनाना है। अरे इनको किस तरीके से बनाना है भाई, ये तो सब्सिडरी है।
प्रश्न तो यह है क्या दिया लिमिटेड ने कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाया है? तो क्वेश्चन देखो तुमको कैसे घुमा के पूछा है। क्वेश्चन ये नहीं पूछा कि दिया लिमिटेड जो है उसको क्या करना है, क्वेश्चन ये पूछा कि जो सब्सिडरी है जय लिमिटेड और विजय लिमिटेड उनको किस हिसाब से बनाना है। अरे तो भैया वो तो नॉर्मली बनाएंगे, वो तो अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएंगे, लेकिन जो होल्डिंग है उसको एज पर सेक्शन 129 उसको क्या बना के लेना है, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट। आइए इसका क्रक्स आंसर मैं आपको लिखवाता हूं और दिमाग में क्लैरिटी आएगी। फुल स्क्रीन कर लिया हूं, आइए जी लिखिएगा भाई और बहनों। सबसे पहले तो सेक्शन का रेफरेंस दे दीजिए। सेक्शन नंबर कौन सा है, 129, सब सेक्शन 3 पे ये बात लिखी हुई है। Where a company has one or more subsidiaries or associate companies, it shall in addition, in addition यानी कि अपना तो आपको बनाना ही है, it shall in addition to FS यानी कि financial statement provided under subsection 2 prepare a consolidated financial statement of the company and of all the subsidiary and associate company. ठीक है जी, ये क्रक्स आंसर हुआ। अब अपने को अल्टीमेटली जो पूछ रहा है कि भाई जो सब्सिडरीज है उनको कैसे बनाना है, तो उसके लिए लिखिएगा consolidation is to be done by holding company that is Diya Limited, Jai Limited and Vijay Limited shall prepare their Balance sheet and FS of profit and loss account normally, भाई तुमको तो नॉर्मली बनाना है ना, following the provision of act with accounting standard. Simple हो गया भाई। एक क्वेश्चन अपने को और करना है, क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं क्या बोलता है अपने को। समझिएगा भाई और बहनों, क्वेश्चन नंबर एट जो है वो सेक्शन नंबर 130 के ऊपर बेस्ड है। Question number eight, the income tax authorities in current financial year, कौन सा करंट फाइनेंशियल क्वेश्चन में दिया 1920, observe during the assessment proceeding a need to reopen the accounts of Query Limited. जरूरत लग रही कि भाई ओपन किया जाए, कौन से ईयर के लिए, 2008-9 के लिए। और इसके लिए उनने एनसीएलटी को एक एप्लीकेशन दिया to issue order to Query Limited for reopening of its accounts and recasting, open करो और नए तरीके से बनाओ फॉर द फाइनेंशियल ईयर 2008-9। अब आपको बोल रहा है बताइए ये जो एप्लीकेशन दिया इनकम टैक्स अथॉरिटी ने एनसीएलटी को, ये वैलिड है क्या? तो अब आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, और दिमाग तब लगेगा जब आपको प्रोविजन अच्छे से याद रहेगा। कई बच्चों को लगेगा कि हाँ भाई एप्लीकेशन तो करना रहता है, एप्लीकेशन में क्या दिक्कत है, वैलिड है। लेकिन कई बच्चे जो स्मार्ट होंगे उनको ये दिखेगा कि भाई अभी करंट फाइनेंशियल ईयर 2019-20 दिखा है, लेकिन हमारे को जिस फाइनेंशियल ईयर का रीओपनिंग के लिए बोल रहा है फाइनेंशियल स्टेटमेंट वो है 2008-9। तो अगर आप तुम देखोगे 19-20 में तुम एप्लीकेशन कर रहे हो 8-9 के लिए करने के लिए, तुम समझो 8 9, 9 10, 10 11, 11 12, 12 13, 14 15, 15 16, 17 18, ठीक है, 17 18 और 19 20, तुम 19 20 में अप्लाई कर रहे हो, 8 साल बीत चुके हैं उधर, यानी कि जब तुम अप्लाई कर रहे हो तब नौवां दसवां साल चल रहा है, वो 8 साल के बियॉन्ड है। तुम ज्यादा से ज्यादा करंट ईयर में जिस दिन आप अप्लाई कर रहे हो, जिस फाइनेंशियल ईयर में, उससे पीछे 8 साल जा सकते हो, वो उसके बियॉन्ड जा रहा है, वो 8-9 की खोलने की बात कर रहा है। तो क्या ये एप्लीकेशन वैलिड है? एप्लीकेशन तब वैलिड होता अब जब आप विद इन 8 ईयर हो, जब वो 8 साल बीत चुके उसका उस ईयर फाइनेंशियल ईयर का आप उसको ओपन रीओपन करके रिकास्ट करने के लिए एनसीएलटी को अप्लाई कर रहे हो, तो क्या आपका एप्लीकेशन वैलिड है? मेरे हिसाब से तो नहीं है भाई। आइए लिखिए, लिखिएगा भाई और बहनों।
तो मैं डायरेक्ट आपको मुद्दे की बात लिखवा रहा हूं। सबसे पहले तो सेक्शन लिखेंगे, सेक्शन नंबर 130 है ये, जो बात करता है reopening of books of account की, और वो प्रोविजन जो पूरा मैंने आपको चार्ट में बताया था वो आपके दिमाग में रहना है। मैं सीधा क्रक्स आंसर बता रहा हूं। No order shall be made in respect of reopening of books of account relating to a period earlier than 8 financial years immediately preceding the current financial year. ठीक है जी, कंक्लूजन में ये आएगा, दो application filed by IT authority to NCLT is valid, application file करना वैलिड है, ठीक है, but recommendation for reopening of FS for period earlier than 8 financial year immediately preceding current financial year is invalid. तो ऐसा है कि चलो आपने एप्लीकेशन किया वो वैलिड है, लेकिन जो आपका रिकमेंडेशन है वो क्या है, इनवैलिड है भाई और बहनों। दोस्तों इसके बाद क्वेश्चन नंबर 12 कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 भी काफी ज्यादा रेलेवेंस रखता है 128 के लिए, उसका भी मैं आपको क्रक्स आंसर लिखा दूंगा तो आपके दिमाग में ना उसकी थीम बैठ जाएगी। जस्ट अ मोमेंट, Question number 12, question number 12 अपने को क्या बोलता है देखिएगा कि रवि लिमिटेड है, वो मेंटेन कर रहा है books of accounts under single entry system. जैसे ही आप सिंगल एंट्री पढ़ो तो आपके दिमाग की बत्ती जल जानी चाहिए of accounting. Is it permitted under the provision of the Companies Act? पहला क्वेश्चन कि क्या सिंगल एंट्री में बना सकते हैं। दूसरा बताइए कौन से पर्सन रिस्पॉन्सिबल हैं for complying with the provisions regarding maintenance of books of accounts of company. तो अगर आपने 128 पढ़ा था तो याद होगा MD, whole time director in finance, CFO, other person authorised by board, ये सारे व्यक्ति कौन है, रिस्पॉन्सिबल है बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करने के लिए। तीसरा, whether a company can keep books of accounts in electronic mode, क्या इलेक्ट्रॉनिक मोड में रख सकते हो। आगे पढ़ते हैं, एक्सेसिबल ओनली आउटसाइड इंडिया, ओ हो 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 हो, accessible only out of India. भावनाएं समझ रहे हो? हमने पहले ही पॉइंट पढ़ा था कि भाई books of account electronic mode में रखना है तो that will be must be remain accessible in India for subsequent reference, word use हुआ था कि बार बार उसको रेफर कर सके। यहाँ पे कह रहा है इलेक्ट्रॉनिक मोड में बनाना है लेकिन एक्सेसिबल होगा ओनली आउटसाइड इंडिया। अरे भैया तो फिर इनकम टैक्स अथॉरिटी को जब डाउट होगा तो कैसे देखेंगे? तो पहली बात तो तीसरे का आंसर नो है। दूसरे वाले का जो आंसर है कि क्या कौन पर्सन रिस्पॉन्सिबल है तो हो गया। पहला सिंगल एंट्री में बना सकते नहीं। आइए इसका भी क्रक्स आंसर लिख लेते हैं फटाफट भाई और बहनों। सबसे पहले सेक्शन का रेफरेंस देंगे, मैं फर्स्ट वाले का आंसर पहले लिखवा रहा हूं, सेक्शन नंबर 128। हालांकि सारे सेक्शन 128 पे ही है। 128 का सब सेक्शन 1, सब सेक्शन 1 पे क्या लिखा हुआ है कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स जो रहेगी must be kept on accrual basis and according to double entry system. Of accounting. तो उस हिसाब से hence maintenance of books of account under single entry system of accounting by Ravi Limited is not permitted. ठीक है जी, ये हो गया। सेकंड वाला अपने को क्वेश्चन पूछा था कि कौन-कौन पर्सन रिस्पॉन्सिबल है। ऑल्दो वो चार्ट पे लिखा हुआ है बट फिर भी मैं आपको लिखवा रहा हूं ताकि एक रिवीजन का पर्पस सर्व करे ये लिखना और आप कभी भूलो ना। तो मैं क्रक्स क्रक्स लिखा रहा हूं। सबसे पहले पर्सन रिस्पॉन्सिबल है एमडी, एमडी के बाद whole time director in finance, ठीक है। अच्छा, ये सारे कहाँ पे लिखे हैं? सेक्शन नंबर 128(6 के अंदर ये बातें लिखी हुई है। तीसरा जो बंदा है उसका नाम है सीएफओ। चौथा जो बंदा है वो है एनी अदर पर्सन, इन सब के अलावा और कोई अलग पर्सन है जो कि बोर्ड के द्वारा ऑथराइज है, any other person of a company charged by board, भाई तुमको इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है, ये लोग पर्सन रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है जी। अब तीसरा वाली बात थी कि भाई क्या कंपनी इलेक्ट्रॉनिक मोड में बना सकती है, तो बना सकती है। सबसे पहली कंडीशन क्या है रूल 3 के हिसाब से? सबसे पहली कंडीशन ये है कि वो रिमेन एक्सेसिबल होनी चाहिए। मैं एकदम शॉर्ट पे लिख रहा हूं, आप डायरेक्टली मत लिखना। रिमेन एक्सेसिबल, आपको ये लिखना है कि such books of accounts maintain in electronic mode shall remain accessible in India for subsequent reference. ये कीवर्ड है सारे, remain accessible in India for subsequent reference. दूसरी कंडीशन क्या है? प्रॉपर सिस्टम होना चाहिए फॉर स्टोरेज, रिट्राइवल, डिस्प्ले और print out of electronic records as the audit committee deem appropriate. सी वाला पॉइंट लिखिएगा।
Books of account maintained in E mode shall be kept in servers physically located in India. ठीक है जी। Hence a company cannot keep books of account in electronic mode accessible only outside India. ठीक है जी दोस्तों, आगे बढ़ते हैं सेक्शन नंबर 134 पे। 134 काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। 134 बात करता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की और बोर्ड रिपोर्ट की। अब फाइनेंशियल स्टेटमेंट कौन साइन करेगा, इसके ऊपर भरमार क्वेश्चन है। इसके अलावा इस सेक्शन के अंदर 134 के अंदर बोर्ड रिपोर्ट के कंटेंट है पूरे, कि बोर्ड रिपोर्ट के अंदर कौन से मैटर्स जाते हैं। तो मैं बताना चाहता हूं कि जो बोर्ड रिपोर्ट के अंदर जो मैटर्स जाते हैं वो इतने मतलब इजी टू अंडरस्टैंड है कि आप पढ़ोगे आपको समझेगा कि हाँ आपको ये ये बताना है। उस पर कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि मैं उसको एक एक पॉइंट को समझाऊं, एक्चुअल में वो पॉइंट रटने वाले हैं। क्या सर बोर्ड रिपोर्ट के कंटेंट क्या होते हैं, उस पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है? हाँ जी बिल्कुल पूछा जा सकता है 4 से 5 मार्क्स में कि बताओ 5 से 6 ऐसे कोई पॉइंट बताओ जो बोर्ड रिपोर्ट में होने चाहिए, तो वो कंटेंट काम आएंगे। तो एक बार मैं ऊपर ऊपर आपको ग्लांस में वो रिव्यू करवा दूंगा, रिवाइज करवा दूंगा, बट उसको आपको खुद रटना पड़ेगा, वो रटने वाले पॉइंट है, वो याद करने वाले पॉइंट है। तो हम बेसिकली सेक्शन नंबर 134 पे जो फोकस रहेगा कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट को साइन कौन करेगा और इवन बोर्ड रिपोर्ट को भी कौन साइन करेगा, ये भी इस पे दिया है। और बोर्ड रिपोर्ट के जो कंटेंट होते हैं जो कि आपको याद करने, बट हाँ वो रेलिवेंट है, यानी कि पूरा सेक्शन नंबर 134 रेलिवेंट है, ध्यान से समझिएगा। अब बोल रहा है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट अलोंग विथ, देखो लिखा हुआ है फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्लस जो मतलब along with consolidated financial statement if any, sign कौन करेगा, इसको ध्यान से समझ के लेना। तो बोले सबसे पहले तो इसको साइन किया जाएगा on behalf of the board, board के द्वारा इसको पहले साइन किया जाएगा, यानी कि पहले फाइनेंशियल स्टेटमेंट बोर्ड के द्वारा साइन होगा, उसके बाद कौन साइन करेगा वो नीचे दिया हुआ है।
So financial statement plus consolidated financial statement if any signed on behalf of the board, board के द्वारा, बोर्ड के बिहाफ में साइन किया गया पहले इसको, बाद में इसको चेयरपर्सन साइन करेगा इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट को, अगर चेयरपर्सन ऑथराइज्ड बाय बोर्ड है तो। तो पहले तो ये साइन होगा on behalf of the board, उसके बाद अगर चेयरपर्सन को बोर्ड के द्वारा ऑथराइज किया है तो चेयरपर्सन साइन करेगा, अन्यथा चेयरपर्सन को साइन करने की दरकार नहीं है। तो अगर चेयरपर्सन ऑथराइज बाय बोर्ड है तो वो साइन करेगा, ऑथराइज बाय बोर्ड नहीं है तो कौन साइन करेगा? तो बोले दो डायरेक्टर साइन करेंगे जिसपे एक एमडी होना चाहिए अगर कंपनी में एमडी है तो। समझा सर? एंड लिखा है, and chief executive officer sign करेगा अगर कंपनी में चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है तो, and chief financial officer sign करेगा अगर है तो, एंड कंपनी सेक्रेटरी साइन करेगा अगर कंपनी में कंपनी सेक्रेटरी है तो। और वन पर्सन कंपनी के केस में सिर्फ और सिर्फ एक डायरेक्टर भी साइन करेगा, चलेगा, क्योंकि वहां पे तो मिनिमम मेंबर भी, मिनिमम मैक्सिमम मेंबर का तो खेल ही नहीं है, एक ही मेंबर होगा और डायरेक्टर मिनिमम वन होना चाहिए, तो वो only by one director sign होना चाहिए। उसके बाद ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट सबमिट की जाएगी ऑडिटर को उसके ऑडिट के लिए। तो मैं वापस से रिपीट करना चाहता हूं, ये वाला सेगमेंट काफी इंपॉर्टेंट है। कंपनी जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएगी वो सबसे पहले बोर्ड के बिहाफ में साइन किया जाएगा, उसके बाद यदि चेयरपर्सन ऑथराइज्ड बाय बोर्ड है तो चेयरपर्सन साइन करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। अगर चेयरपर्सन ऑथराइज नहीं है तो दो डायरेक्टर साइन करेंगे जिसपे एक एमडी होना चाहिए, अगर कंपनी में एमडी है तो, नहीं तो दो डायरेक्टर भी करे तो चला, अगर एमडी नहीं है तो। Chief executive officer, chief financial officer and company secretary सब में एंड एंड, यानी कि जितने लोग अगर होंगे तो जितने अगर C F, CEO, CFO और कंपनी सेक्रेटरी हैं तीनों साइन करेंगे। सर सीएफओ और सीईओ नहीं है, कंपनी सेक्रेटरी है तो वो साइन करेगा, यानी कि जो उपलब्ध लोग हैं वो साइन करेंगे। और ओपीसी के केस में only one director. Auditor report जो है हर फाइनेंशियल स्टेटमेंट के साथ अटैच की जाएगी। ठीक है सर। अब सबसेक्शन थ्री में लिखा हुआ है बोर्ड रिपोर्ट के कंटेंट क्या रहेंगे। ठीक है, तो board report shall be prepared based on the stand alone financial statement plus reports on the highlight of performance of subsidiary. यानी कि जो आप बोर्ड रिपोर्ट बनाओगे उसका जो सोल बेसिस रहेगा फाइनेंशियल स्टेटमेंट को देखते हुए बनाओगे, और जो भी हाईलाइट्स हैं सब्सिडरी और एसोसिएट के उसके बेसिस में बनाओगे। क्या क्या उसके अंदर इंक्लूड रहेगा, वेब एड्रेस एनुअल रिटर्न का, कितनी मीटिंग बोर्ड की हुई है फाइनेंशियल ईयर पे, डायरेक्टर रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेटमेंट, कुछ फ्रॉड हुआ है जो कि ऑडिटर के द्वारा रिपोर्ट किया गया है ऑडिट रिपोर्ट में, वो भी बोर्ड रिपोर्ट में होगा। इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के कुछ स्टेटमेंट्स होते हैं वो।
डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट की पॉलिसी क्या है, रेम्यूनरेशन की पॉलिसी क्या है, ठीक है। ऑडिटर ने जो भी अपने कमेंट्स दिए हैं उस पे क्या बोर्ड का ओपिनियन है, एक्सप्लेन करो, कमेंट दो उस पे। लोन इन्वेस्टमेंट गारंटी के बारे से बताओ, कॉन्ट्रैक्ट रिलेटेड पार्टी के साथ कितना किया वो बताओ, रिजर्व्स में कितना अमाउंट प्रपोज कर रहे हो डालने के लिए और कितने डिविडेंड डिक्लेयर कर रहे हो, कंपनी का क्या स्टेट ऑफ अफेयर है अभी, आगे क्या डेवलपमेंट करने वाले हो सीएसआर में, ये सब बोर्ड के कंटेंट रहेंगे। अदर मैटर एज प्रिस्क्राइब्ड है जो कि ओपीसी और स्मॉल कंपनी के ऊपर एप्लीकेबल नहीं है। ओपीसी और स्मॉल कंपनी को छोड़ के ये सारे मैटर एप्लीकेबल होंगे जो भी आपके सामने मैं पढ़ूंगा। फाइनेंशियल समरी और हाईलाइट्स बताओ उस पर। अगर बिजनेस चेंज किया है कभी तो बोर्ड रिपोर्ट में ये भी आएगा। डायरेक्टर और केएमपी जो अपॉइंट हुए हैं, ठीक है, और have sign during the year वो बताओ। ओपिनियन क्या है with regard to integrity, expertise and experience, सब रटने वाली चीज है। ऐसी कंपनी जो सीज टू बिकम सब्सिडरी, पहले सब्सिडरी थी लेकिन अब सब्सिडरी नहीं है, जॉइंट वेंचर एसोसिएट पहले थे अब नहीं है, क्या कारण था, कितने डिपॉजिट एक्सेप्ट किए हो, कितने उसमें अभी अनपेड हैं, अगर डिफॉल्ट हुआ है इन रीपेमेंट प्लस इंटरेस्ट तो बताओ कि भाई कितना आपने डिफॉल्ट किया है वो बताओ। Details of deposit not in compliance with chapter 5, यानी कितने कौन से डिपॉजिट है ऐसे जिसका आपने नॉन कंप्लायंस करके रखा हुआ है। तो ऑर्डर्स जो कोर्ट के द्वारा पास किए गए हैं जो कंपनी के परफॉर्मेंस में एक्सेप्ट, अ, अफेक्ट कर रहा है, ये पूरे रटने वाले पॉइंट है जो कि बोर्ड के कंटेंट रहेंगे। इंपॉर्टेंट जो चीज है वो इंपॉर्टेंट जो चीज है वो एक तो ये है कि कौन साइन करेगा, बाकी तो सारी चीजें आपको रटनी ही है इसमें, क्योंकि उसमें समझने जैसा कुछ नहीं है, बस आप हर चीज का डिस्क्लोजर दे रहे हो उस पर बोर्ड रिपोर्ट में, ठीक है। डायरेक्टर रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेटमेंट आएगी एक सबसेक्शन 3 के अंदर, उस रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेटमेंट में आप इन इन चीजों के लिए रिस्पॉन्सिबल रहे हो ये बताना है। अगेन डिस्क्लोजर वाली बात है कि हाँ हमने सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो किया वगैरह वगैरह। सबसेक्शन 6 7 8 के अंदर सबसेक्शन 6 पे एक बात लिखी कि बोर्ड रिपोर्ट को कौन साइन करेगा। ऊपर जो बात की वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट के लिए थे, बोर्ड रिपोर्ट को कौन साइन करेगा तो बोले by chairperson of company if authorised by board. अगर चेयरपर्सन ऑथराइज है तो, अगर नहीं ऑथराइज्ड है बोर्ड के द्वारा तो कम से कम 2 डायरेक्टर साइन करेंगे जिसपे एक एमडी होगा अगर कंपनी में एमडी है तो, और ओपीसी के केस में by the director where there is one, जो अपना एक डायरेक्टर होता है वो साइन करके लेगा। तो बोर्ड रिपोर्ट के केस में चेयरपर्सन साइन करेगा अगर बोर्ड के द्वारा ऑथराइज है। चेयरपर्सन को ऑथराइज नहीं किया तो एटलीस्ट 2 डायरेक्टर जिसमें से एक एमडी होना चाहिए अगर एमडी है तो। तीसरा in case of OPC by the director, जो एक डायरेक्टर जो ओपीसी में होता है वो साइन करके लेगा। ठीक है सर, समझ में आ गया सर सारी बातें।
135 को बाद में पढ़ के लेंगे, पहले 134 के ऊपर अपन कुछ क्वेश्चंस करके ले लेते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे, आएँगे क्वेश्चन नंबर 2 पे, जस्ट अ मोमेंट। हाँ जी guys, Companies Act 2013 has prescribed an additional duty on the board of director to include in the board's report a director responsibility statement. एक अलग से जो मैंने आपको दिखाया था कि डायरेक्टर रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेटमेंट है सबसेक्शन 6 7 8 में, जो यहाँ पे दिखा के लिया था, not this one, sorry, subsection 6 7 8 नहीं, सबसेक्शन 3 सी में कि डायरेक्टर की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेटमेंट होती है, ये सारा उसका दिया हुआ है। तो अब वो क्वेश्चन पूछ रहा है briefly explain <clears throat> any three matters to be furnished in the said statement. तो जैसे कि मैंने बोला आपको याद करना पड़ेगा, तो याद करके आपको लिखना है। इसको फिलहाल मैं नहीं करवा रहा हूं, अपन आगे के क्वेश्चन में बढ़ के लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड के बाद क्वेश्चन नंबर 4 करके लेना है। क्वेश्चन 4 अपने को कह रहा है the board of directors of Dilip Telelinks Limited consist of Mister Chouksey, Mister Patel जो कि डायरेक्टर्स हैं, और एक मिस्टर शुक्ला है जो कि मैनेजिंग डायरेक्टर है। यानी कि जो चौकसे हैं <clears throat> और जो पटेल हैं ये डायरेक्टर हैं, जो मिस्टर शुक्ला है ये मैनेजिंग डायरेक्टर है। Company has also employed a full time company secretary, full time company secretary भी है। Profit and loss account and balance sheet by signed by <clears throat> Chouksey और पटेल, यानी कि इनने साइन किया और इनने साइन किया, ना कंपनी सेक्रेटरी ने साइन किया ना एमडी ने साइन किया। Examine whether the authentication of financial statement of company in accordance with the provision of Companies Act. Companies Act के हिसाब से ये जो साइन किया ये ऑथेंटिक है। अब भी हमने पढ़ा कि भाई साहब फाइनेंशियल स्टेटमेंट सबसे द्वारा पहले साइन करता है बोर्ड के बिहाफ में, बोर्ड के बिहाफ में साइन होने के बाद अगर चेयरपर्सन ऑथराइज्ड है तो वो साइन करता है, वो ऑथराइज नहीं है तो दो डायरेक्टर साइन करेंगे, उसमें से एक एमडी होना चाहिए अगर कंपनी में है तो। तो मिस्टर शुक्ला आप एमडी थे तो आपने साइन क्यों नहीं किया, और कंपनी सेक्रेटरी है तो भी साइन करना है तो आपने क्यों नहीं किया? तो क्या ये ऑथेंटिक है? मेरे हिसाब से नहीं है। आइए फुल स्क्रीन कर देता हूं, लिखिएगा। तो लिखिएगा दोस्तों, सबसे पहले सेक्शन का रेफरेंस दिए दीजिएगा। सबसे पहला सेक्शन नंबर ये 134 सब सेक्शन 1 है, जो कि बात करता है कि financial statement plus consolidated financial statement if any, if any का मतलब अगर कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट है तो shall be approved by the board of directors before they are signed on behalf of the board by the chairperson of the company where he is authorized by the board or by two directors out of which one shall be MD if any and the CEO, CFO and the CS of the company wherever they are appointed, जहां पे भी उनको अपॉइंट किया गया है। ठीक है, और वो वन पर्सन कंपनी के केस पे, और in the case of OPC only by one director for submission to the auditor for his report. ठीक है जी, अब मैं सीधा कंक्लूजन लिख रहा हूं कि भाई इंस्टेंट केस पे mister Shukla the MD should have been one of the two signing directors. Further, CS भी तो है भाई, वो भी तो साइन करेगा। Since the company has also employed a full-time secretary He should also sign the balance sheet and statement of profit and loss. ठीक है जी, अब क्वेश्चन नंबर 13 कर लेते हैं, वो भी अच्छा क्वेश्चन है, इसके ऊपर ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन नंबर 13 को, जस्ट अ मोमेंट देखिएगा। Yellow Limited has prepared its financial statement for the year 1819. Mr. Pratik, the managing director of the company, is declining to sign this financial statement. मना कर रहे हैं, बोले मैं नहीं करूंगा, मैनेजिंग डायरेक्टर होते हुए। किसको साइन करने मना कर रहा है? एफएस को। On the ground that it is only the duty of the board of director to sign the financial statement. ये प्रतीक भाई साहब का कहना है कि भाई ये मेरी ड्यूटी नहीं है, ये तो सिर्फ डायरेक्टर की ड्यूटी की उसको साइन करना है, as approved by the board and he is not liable to sign the same. Now Mister Pratik has approach you, advise him regarding his responsibility for signing the financial statement. Advise Mr. Pratik regarding his responsibility for signing the financial statement as per the provision. Mr. Pratik has also provided to you the following information. अच्छा, प्रतीक अपने को और भी इंफॉर्मेशन देने की प्रयास कर रहे हैं। जस्ट अ मोमेंट, कहाँ गया वो? हाँ, पहला, board as a policy does not authorize the chairperson of the company to sign the financial statement. तो प्रतीक जो है, जो मैनेजिंग डायरेक्टर, वो बता रहे हैं कि चेयरपर्सन को ऑथराइज नहीं किया गया है साइन करने के लिए, तो बिल्कुल बढ़िया है। दूसरा, company has appointed Miss Sunaina as a company secretary. अब आपका दिमाग चल जाना चाहिए, अरे भाई चेयरपर्सन को अगर ऑथराइज किया तो चेयरपर्सन साइन करता है, नहीं तो दो डायरेक्टर साइन करते हैं जिसमें एक एमडी होना चाहिए, तो भाई तेरे को तो बनता है प्रतीक साइन करना भाई, क्योंकि चेयरपर्सन ऑथराइज है नहीं। दूसरा, company has appointed Mrs Sunaina as its company secretary, तो भाई कंपनी सेक्रेटरी तो वो भी साइन करेगी। आइए सीधा क्रक्स आंसर लिखते, बाकी तो चीजें अपन ने लिख लिए। लिखिएगा भाई और बहनों, फुल स्क्रीन कर देता हूं। As per the facts of the question, board has not authorized the chairperson of the company to sign financial statement. Hence, FS shall be signed by two directors out of which one shall be MD, that is Pratik. ठीक है जी। अब हम लोग मूव ऑन करते हैं सेक्शन नंबर 135 में। सो, 135 काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इस पे ना बहुत सारी चीजें हैं, पहले समझना 135 बोलता क्या है, फिर क्या चीजें हैं, अपने को क्या ध्यान रखना है, किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, अपन ये समझेंगे। 135 पे नाम पे लिखा है कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। अब इसका मतलब ये होता है मेरे भाई और बहनों, जो बड़ी कंपनी है जिसके पास हर फाइनेंशियल ईयर में अच्छा खासा नेट प्रॉफिट आता है, टर्नओवर काफी ज्यादा बड़ा है, नेटवर्थ बहुत ज्यादा बड़ा है, तो आप ये बड़े कहां से बने हो? ये समाज में रह के ही बने हो ना भाई। ये समाज के लोगों ने आपके कंपनी में, आपके कॉर्पोरेट जो है आपके उस पर पैसा लगाया, आप उन पैसों को कहीं इन्वेस्ट किए, बड़ा टर्नओवर हुआ, बड़ा नेटवर्थ बना, आज बड़े नेट प्रॉफिट बन रहा है। तो आपकी, आप ये जो बड़े बने हो, ये बड़े बनने में समाज का ही ना योगदान है, समाज का ही ना कंट्रीब्यूशन है। तो क्योंकि अब जब आप इतने बड़े बन चुके हो और समाज के लोगों के द्वारा पैसे इन्वेस्ट करने के बाद ही बने हो, तो अब आपका एक दायित्व तो बनता है समाज के प्रति, एक ड्यूटी बनती है कि आप समाज के लिए भी कुछ भलाई का काम करो, कुछ समाज सेवा करो, कॉर्पोरेट का कुछ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाओ। वहां से आया कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। और इंडिया एक पहली कंट्री है जिसने इसको सीएसआर को मैंडेटरी किया है। सबसे पहली कंट्री इंडिया है पूरे वर्ल्ड में, पहली कंट्री इंडिया है जिसने सीएसआर को मैंडेटरी किया है। अब तक पहले, मतलब जब 2013 के पहले ये रिकमेंडेशन हुआ करता था कि आपको ऐसा करना चाहिए, और भारत एक ऐसा देश बना जो पहला देश है जिसने इसको मैंडेटरी किया कि आपको ये करना ही पड़ेगा। तो डेफिनेटली हर कंपनी के लिए नहीं है, ये उन कंपनियों के लिए है जो कि एक अच्छे खासे बड़े लेवल पे। तो कौन सी कंपनी के लिए है? हर वो कंपनी, एवरी कंपनी, ठीक है, हर वो कंपनी के लिए जिसका नेटवर्थ कम से कम 500 करोड़ और मोर है, टर्नओवर 1000 करोड़ और मोर है, और नेट प्रॉफिट 500 करोड़ और मोर है। सबके बीच में और लिखा हुआ है, यानी कि नेटवर्थ 500 करोड़ और मोर हुआ चलेगा, टर्नओवर 1000 करोड़ और मोर हुआ चलेगा, नेट प्रॉफिट 500 करोड़ और मोर हुआ चलेगा। यानी कि तीनों में से कोई से भी लिमिट को अगर आप ट्रिगर करते हो, आपके ऊपर सेक्शन 135 अट्रैक्ट हो जाएगा, जो आपको बोलेगा कि आपको समाज के लिए कुछ करना है। क्या करना है वो आगे समझेंगे। अब ध्यान से सुन के लीजिएगा। ये जो तीनों चीज अपने को बोल रहा है, नेटवर्थ, टर्नओवर और नेट प्रॉफिट, ये अपने को कब का देखना है? इमीडिएटली प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का। यानी कि अगर मैं इस साल पे हूं, मान लो भी 22-23 चल रहा है, 1 अप्रैल 2022 से लेके 31 मार्च 2023 को ये फाइनेंशियल ईयर खत्म होगा। अब इस फाइनेंशियल ईयर में मुझे जानना है कि क्या इस फाइनेंशियल ईयर में मेरे को सेक्शन 135 लगेगा क्या, क्या कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी मुझे इस साल निभानी पड़ेगी क्या? तो मुझे पीछे जाके देखना पड़ेगा 21-22 पे, इमीडिएटली प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर पे अगर मेरा नेटवर्थ, अगर मेरा टर्नओवर या अगर मेरी नेट प्रॉफिट, इन तीनों में से कोई भी एक लिमिट को ट्रिगर कर देती है तो मुझे इस साल कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का पालन करना पड़ेगा। तो ये जो नेटवर्थ है, ये जो टर्नओवर है और ये जो नेट प्रॉफिट है, ये देखना during immediately preceding financial year. तो हर वो कंपनी जो ये ट्रिगर करती है इमीडिएटली प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में शैल कॉन्स्टिट्यूट एक सीएसआर कमेटी ऑफ बोर्ड। तो क्योंकि आपको सेक्शन 135 एप्लीकेबल हो गया, तो इस साल आपको एक सीएसआर कमेटी बनानी पड़ेगी। अलग से कोई बंदे नहीं होते, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होते हैं वही सीएसआर कमेटी का पार्ट होते हैं। तो बोला है कम से कम 3 और मोर डायरेक्टर होंगे उस कमेटी के अंदर, जिसमें से एक डायरेक्टर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होना चाहिए। अब बात आती है कि इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हर कंपनी को अपॉइंट करने की जरूरत नहीं है। अब प्राइवेट कंपनी है, उसमें तो दो ही डायरेक्टर होते हैं। तुमने यहाँ पे बोला 3 और मोर डायरेक्टर से आप सीएसआर कमेटी बनाओगे और उसमें एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होना चाहिए। अरे भाई, ऐसी कंपनी जो प्राइवेट है जिसको मिनिमम दो ही डायरेक्टर, तो वो दो ही डायरेक्टर रखा, उसको इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के भी प्रावधान फॉलो करने की जरूरत नहीं। तो बोले उस सिचुएशन में अगर आपको इंडिपेंडेंट डायरेक्टर 149 के अंदर अपॉइंट करना पड़ता है, तो अगर आपको जरूरत नहीं इंडिपेंडेंट डायरेक्टर अपॉइंट करने की, तो आप अपनी सीएसआर कमेटी 2 और मोर डायरेक्टर से भी बना सकते हो। तो जैसे आप प्राइवेट कंपनी हो तो 2 डायरेक्टर थे आपके प्राइवेट कंपनी ने, उन्हीं 2 डायरेक्टर को आपने सीएसआर कमेटी का भी मेंबर बना दिया। ठीक है जी सर, समझ में आ गया। तो ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है ये वाला सब सेक्शन 1, जो कि अगर मैं मार्क करना चाहूं तो यहां से लेके यहां तक मैं करूंगा, ये यहां तक, ये यहां तक। ठीक है जी, कि भाई इमीडिएटली प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में तीनों में से कुछ एक भी आप ट्रिगर कर रहे हो, उस कंपनी को एक सीएसआर कमेटी बनानी है, उसमें 3 डायरेक्टर होंगे कम से कम और एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होगा। अगर आपको इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के प्रोविजन नहीं लगते हैं तो आप 2 डायरेक्टर से भी आपकी सीएसआर कमेटी फॉर्म कर सकते हो। आपकी सीएसआर कमेटी में कौन कौन है, हो सकता है 10 डायरेक्टर है तो 10 में से आपने 3 को बैठाया, एक इंडिपेंडेंट है, तो किसको आपने सीएसआर कमेटी का मेंबर बनाया ये आपको बोर्ड रिपोर्ट में डिस्क्लोज करना है, ये आपको सबसेक्शन 2 पे बोला है। सबसेक्शन 3 है वो बात करता है फंक्शन ऑफ सीएसआर कमेटी कि क्या काम करेगी सीएसआर कमेटी, बन तो गई है, काम क्या है इसका। तो बोले ये सीएसआर पॉलिसी बनाएगी, फॉर्मुलेट करेगी एंड रिकमेंड करेगी बोर्ड को CSR policy and activities to be undertaken by company as specified in schedule 7। आपके कंपनी का जो स्केड्यूल 7 है उसके अंदर एन नंबर ऑफ लिस्ट दिया हुआ है कि आप कहां कहां समाज सेवा का काम कर सकते हो। तो स्केड्यूल 7 को दिमाग पे रखते हुए कमेटी देखेगी कि अपन कहां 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 समाज पे काम कर सकते हैं, तो एक पूरी पॉलिसी बनाएगी, बनाने के बाद रिकमेंड करेगी बोर्ड को। अल्टीमेटली वो पॉलिसी को अप्रूव बोर्ड ही करेंगे, उसके बाद ही आगे काम होगा। लेकिन सीएसआर कमेटी का काम होगा फॉर्मुलेट करना और रिकमेंड करना बोर्ड को CSR policy and activities to be undertaken by company as specified in schedule 7। अब स्केड्यूल 7 एक बार मैं आपको दिखाना चाहूंगा। ये हमारा स्केड्यूल 7, ये मैंने एमसीए की वेबसाइट खोल के रखा हुआ है। तो देखो ये पॉइंट नंबर 1 से लेके कि भाई भूख मारी मिटाना है, भूख मारी मतलब जो भूख से मर जाता है, ठीक है, भूख, भूख को मिटाना है, गरीबी को मिटाना है, माल न्यूट्रिशन को निपट, आ, निपटाना है, निपटाना यानी कि खत्म करना है, एजुकेशन को प्रमोट करना है, प्रमोट करना है gender equality, environmental sustainability, national heritage, disaster management भी इसमें दिया, जिसपे कोविड से रिलेटेड अगर आपने कुछ काम किया वो चलेगा, स्लम एरिया डेवलपमेंट चलेगा, डिजास्टर मैनेजमेंट चलेगा। तो ये स्केड्यूल 7 के अंदर आपको ऑलमोस्ट 12 पॉइंट दिए। देखो ये 12 पॉइंट दिए, उन 12 में से आप किसी भी एरिया पे आप पैसे को लगा सकते हो। कितने पैसे लगाने वो भी अपन समझ के लेंगे, ध्यान से समझिएगा। तो सीएसआर कमेटी का फंक्शन आपको समझ में आ गया कि भाई फॉर्मुलेट और रिकमेंड करना है सीएसआर पॉलिसी बोर्ड को, और स्केड्यूल 7 के हिसाब से ही पॉलिसी बनाई जाएगी। रिकमेंड करेंगे कि कितना खर्चा आपको करना है कौन सी एक्टिविटी में। तीसरा, मॉनिटर करते रहेंगे सीएसआर पॉलिसी कंपनी को टाइम टू टाइम में कि जितना सोचा था उतना अपनी सीएसआर पॉलिसी एग्जीक्यूट हो रही है क्या। यानी कि 3 करोड़ रुपए फॉर सपोज हमको लगाना था कि भूख मिटाने के लिए, हंगर मिटाने के लिए, तो क्या वो 3 करोड़ लग गए सही तरीके से? ये मॉनिटर भी करने का काम आपका रहेगा, आपका यानी कि सीएसआर कमेटी का। अब अगर आप देखोगे ड्यूटीज क्या है बोर्ड की, सबसेक्शन 4 में बोर्ड की अपने को ड्यूटी दी है कि बोर्ड की ड्यूटी क्या है। तो बोले बोर्ड जो भी रिकमेंडेशन होगा सीएसआर कमेटी का उसको कंसिडर करेगा, अप्रूव करेगा बोर्ड उसको, और अपने बोर्ड रिपोर्ट में डिस्क्लोज करेगा कि हाँ भाई हमने फाइनली ये वाला पॉलिसी बनाया है, और कंपनी की अगर वेबसाइट है तो वहां पे भी डिस्क्लोज करना है। और बोर्ड को ये इंश्योर करना है कि जितनी भी सीएसआर पॉलिसी एक्टिविटी थी वो कंपनी के द्वारा हो रही है, सिर्फ बनाने से काम नहीं होगा, अप्रूव करने से काम नहीं होगा, इंश्योर भी करना है, सुनिश्चित करना है कि भाई जितनी बातें जो एक्टिविटीज थी वो पूरी हो रही कि नहीं हो रही है। पॉइंट नंबर 5 थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, इस पे ही ये बात लिखी हुई है।
कि कितना कंट्रीब्यूशन सीएसआर पे करना है बोर्ड को हर फाइनेंशियल ईयर पे। तो सबसे पहला लिखा है at least two percent of the average net profit of the company during the immediately preceding three financial year. मान लीजिए कंपनी को अभी बाईस तेईस चल रहा है, कंपनी को पिछले तीन साल में immediately preceding three financial year में कंपनी को एक साल सौ लाख का फायदा हुआ, फिर सौ लाख का फायदा हुआ, फिर सौ लाख का, ये कंपनी का नेट प्रॉफिट है, एग्जाम्पल के तौर पे मैं ले रहा हूं, ठीक है। तो देखो लिखा है at least two percent of the average of the net profit of the company during three immediately preceding financial year. अब अगर आप इसको करोगे तो सौ डिवाइड बाय तीन आएगा, सॉरी तीन सौ डिवाइड बाय तीन आएगा, तो एक्चुअल में आपका जो एवरेज नेट प्रॉफिट आता है हंड्रेड लाख रुपीस का आपका क्या आ गया, एवरेज नेट प्रॉफिट। अब इस हंड्रेड लाख रुपीस का, क्योंकि ये तीन सौ डिवाइडेड बाय तीन था, इसका दो परसेंट करना यानी कि कितना, दो लाख रुपए। ये दो लाख रुपए कम से कम, तो at least two percent of average of average net profit, at least two percent of average net profit of company during the three immediately preceding financial year. तो भाई हमने तीन साल का प्रॉफिट लिया, इसको डिवाइड किया तीन से, तो तीन सौ डिवाइड बाय तीन, सौ लाख, सौ लाख का दो परसेंट कितना आया, दो लाख रुपए अपने को सीएसआर में समाज सेवा पे लगाना है। ठीक है सर। कंपनी इस पे प्रेफरेंस देगी लोकल एरिया को, जैसे आपको भूख मिटाना है, यानी कि लोग अगर हंगर से मिट रहे हैं तो लोकल एरिया में देखो कि कहां पे लोगों को तीन टाइम का सही से खाना भी नहीं मिलता, वहां पे भूख मिटाओ। ठीक, अगर मान लो कंपनी फेल हो जाती है ये अमाउंट को स्पेंड करने में, जैसे दो लाख था, फेल हो गई, तो आपको बोर्ड रिपोर्ट में बताना पड़ेगा रीजन कि क्यों आप ये पूरा पूरा पैसा अपने सीएसआर पॉलिसी में नहीं लगा पाए। ये तो हुआ कि जब आप फेल हो गए, मान लो आपने ज्यादा लगा दिया, आपने दो लाख की जगह दस लाख रुपए लगा दिए, तो अब बात आती है यहां पे, अगर आपने एक्सेस में स्पेंड कर दिया है तो कंपनी चाहे तो उसको सेट ऑफ कर देगी in succeeding financial year, succeeding three financial year बोलना चाहिए, जो प्रिस्क्राइब लिखा है ना, प्रिस्क्राइब में तीन फाइनेंशियल ईयर प्रिस्क्राइब है, सक्सीडिंग, सक्सीडिंग तीन फाइनेंशियल ईयर। तो मान लो भाई हमको इस बार लगाना था दो लाख, हमने लगा दिया दस साल, कमिंग वाले फाइनेंशियल ईयर पे हमारा आया पांच लाख रुपए लगाना है सीएसआर में, तो भैया हम पिछले साल जहां दो लाख लगाना था हमने दस लगा दिया, आठ लाख ज्यादा लगाया, अब अगले साल पांच लाख आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, उस आठ लाख जो एक्सेस किए थे उससे पांच लाख साफ, अभी भी कितना बचा हुआ है, तीन लाख और बचा हुआ है, क्योंकि पहले साल जहां दो लगाना था हमने दस लगाया, अगले साल आठ लगाना था तो हम तो भैया दस लगा के बैठे हैं, आठ एक्स्ट्रा था तो उस पांच को सेट ऑफ कर दिए, अभी भी तीन बचा है तो और आने वाले साल पे जितना भी अमाउंट आया, मान लो आने वाले साल में और पांच लाख आया तो पांच लाख में तीन और सेट ऑफ कर देंगे, दो ही लाख रुपए लगाएंगे। तो एक्सेस कर दिया तो सक्सीडिंग तीन फाइनेंशियल ईयर पे सेट ऑफ का फायदा मिल जाएगा। नहीं किया तो आपको बोर्ड रिपोर्ट में बताना पड़ेगा रीजन के साथ कि भाई आपने क्यों नहीं किया। इतना काफी है। अब इसके बाद जो सारी बातें हैं ना कि नहीं किया अगर स्पेंड आपने तो कौन से फंड में ट्रांसफर करना है, थोड़ी सी मिसलिनियस बातें हैं जो आप खुद से पढ़ेंगे तो समझ जाएगा। और जो मेरा अमेंडमेंट लेक्चर की जो मैंने लिंक दी है वो भी देखोगे तो आपको ये सारी चीजें समझ में आ जाएगी। अब इसके बेसिस पे मैं आपको कुछ क्वेश्चंस करवाना चाहता हूं, इतना ही फिलहाल के लिए रेलिवेंट है। और इसके अलावा जो रेलिवेंस है ना कुछ चीजों का और वो बताना चाहता हूं। Just a moment. Rule four के अंदर अपने को कुछ एक्सेप्शन बताए, एक्सेप्शन टू सीएसआर एक्टिविटीज, ये मेरे को इंपॉर्टेंट है जो मुझे बताना है कि कौन सी एक्टिविटी को आप सीएसआर नहीं मानोगे। तो बोले अगर आप इंडिया के बाहर कोई एक्टिविटी कर रहे हो, इंडिया के बाहर पॉवर्टी खत्म कर रहे हो, अरे भैया यहां करो ना, वहां जो करोगे उसको सीएसआर नहीं मानेंगे। आप एम्प्लॉय के बेनिफिट के लिए अगर कुछ कर रहे हो, जैसे मान लो कोविड चल रहा था, आपने क्या किया सीएसआर में बोले इनको वैक्सीन लगवा देते एम्प्लॉय वालों को फ्री ऑफ कॉस्ट कंपनी की तरफ से। एम्प्लॉय के बेनिफिट के लिए जो आप कर रहे हो उसको परक्यूसिट्स बोला जाएगा, उसको सीएसआर नहीं बोला जाएगा, तो वो सीएसआर के बाहर है। तीसरा, आप कोई भी पॉलिटिकल पार्टी को डायरेक्टली और इनडायरेक्टली सपोर्ट कर रहे हो, सीएसआर नहीं कहलाएगा। भैया पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करना कहेगा सीएसआर कहलाएगा, वो कोई समाज सेवा थोड़ी हो, तो पॉलिटिकल सेवा। ठीक है जी, चलिए इतना मेरे को यहां तक समझा के लेना था, वो एक्सेप्शन के अंदर। अब मुझे आपको एक क्वेश्चन करवा के लेना है सीएसआर के ऊपर। क्वेश्चन नंबर है थ्री, आ जाइए क्वेश्चन नंबर थ्री पे। देखिएगा भाई और बहनों क्या लिखा हुआ है, balances extract from the financial statement of ABC are as follows. Net worth जो इनका है वो है सौ करोड़ रुपए का, ठीक है जी। टर्नओवर जो है पांच सौ करोड़ का है और नेट प्रॉफिट जो है वो पांच करोड़ का है। ये कब के स्टेटमेंट ये लोग दे रहे हैं, एक second. Explaining the provision of the Companies Act, you are requested to examine whether ABC is required to constitute corporate social responsibility during the second half of the financial year 2021 के लिए बोला है। तो अगर अपने को 2021 के लिए बोला है कि भाई 2021 में इनको करना है कि नहीं करना है, तो अपन डेफिनेटली 2021 के लिए किसको देखेंगे, 19-20 को देखेंगे, यानी कि एक अप्रैल से लेके इकतीस मार्च, जो कि अपने को ये वाला बैलेंस दिया हुआ है। अब बोल रहा है नेटवर्थ आपका कितना है, सौ करोड़। भैया कम से कम पांच सौ करोड़ होना चाहिए नेटवर्थ, आप कंप्लाई नहीं कर रहे हो उसको, कंप्लाई यानी कि ट्रिगर नहीं कर रहे हो। टर्नओवर कम से कम हजार करोड़ चाहिए होता आपका पांच सौ करोड़ है, ये भी नहीं मिला। नेट प्रॉफिट कम से कम पांच करोड़ और मोर चाहिए, आपका एक करोड़ है, नहीं हुआ। तो क्या कंपनी को सीएसआर कमेटी बनानी पड़ेगी? मेरे हिसाब से नहीं बनानी पड़ेगी, क्योंकि आपने ट्रिगर ही नहीं किया है। आइए इसको लिख लेते हैं।
मैं आपको लिमिट नहीं लिखवाऊंगा क्योंकि लिमिट तो ऑलरेडी चार्ट में दी हुई और याद भी हो गई होगी। मैं आपको सीधा क्रक्स लिखवा रहा हूं इसका आंसर का, लिखिएगा। कंपनी डज नॉट फुलफिल, तो आपको प्रोविजन लिखना पड़ेगा कि भाई सीएसआर कमेटी उनको बनानी होती है जिनका ऐसा ऐसा जो लिमिट्स है वो लिखना है। उसके बाद ये क्रक्स है, does not fulfil any of the given criteria, net worth, turnover, net profit for immediately preceding financial year, hence ABC Limited is not required to constitute CSR committee for the financial year 2021. अब भाई और बहनों आगे बढ़ते हैं और हमारे तीन सेक्शन बचे अभी, 136, 137 और 138। तो पहले इन सारे सेक्शंस को निपटा लेते हैं, 136, 137, 138 को, फिर आंसर लिख के कंक्लूड कर देंगे। सुनिएगा, अब 136 क्या बात करता है। ऑल्दो 136 थे मेरे को पास्ट एग्जाम पेपर्स में कोई क्वेश्चंस नहीं दिखे, बट फिर भी एक पॉसिबिलिटी कवर करने के लिए मैं आपको पढ़ा रहा हूं इसको। 136 अपने को कहता है right of member to copies of audited financial statement. Audited financial statement यानी कि जो ऑडिटर के द्वारा जिसकी स्क्रूटनी कर ली गई है, अब वो ऑथेंटिकेटेड है क्योंकि वो ऑडिट के द्वारा, ऑडिटर के द्वारा ऑडिटेड है, वो कॉपी उसको मिलने का हक है 136 के अंदर। तो कैसे? तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि भाई स्टार्टिंग में जब 128 शुरू किया था कि भाई इनको तो मेंबर को तो जाएगी, मेंबर हो गया, ट्रस्टी हो गया, जब नोटिस जाता है ना मीटिंग का 21 क्लियर डेज पहले, उस नोटिस के साथ ही कुछ कंपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट भेज देती है। कुछ और भी तरीके हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट देने के, आइए समझ के लेते क्या है। तो बोला देखो, copy of financial statement, <clears throat> consolidated financial statement, audit report plus other document send to every, किसको किसको भेजना है, मेंबर, ट्रस्टी और other person, at least 21 days before general meeting, और सेक्शन 8 कंपनी के केस में 14 डेज है। बोले मान लीजिए अगर आपने 21 डेज से कम समय में भेजा, कम से कम 21 डेज पहले भेजना है जनरल मीटिंग के, उससे कम पंद्रह दिन में भेज दिया। तो अगर लेस देन 21 डेज था तो deem to be duly sent होगा। अगर सेम क्राइटेरिया आपको याद होगा जो नोटिस के लिए था, शॉर्टर नोटिस के लिए, अगर कंपनी शेयर कैपिटल वाली है तो मेजोरिटी वाले number entitled to vote representing not less than 95% of the paid up share capital carrying voting right. कहने का मतलब मान लीजिए अगर कंपनी के अंदर 100 मेंबर हैं और 100 लाख रुपीस की कंपनी की पेड अप शेयर कैपिटल है, तो कम से कम 51 मेंबर इसकी कंसेंट दे रहे हैं कि ठीक है आप हमको 15 दिन पहले, 10 दिन पहले, 2 दिन पहले दे दो, जिनके पास कंपनी के total paid up share capital का कम से कम कितना होना चाहिए, 51 लाख, सॉरी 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 51 का 95 लाख, यानी कि आउट ऑफ दिस 100 लाख उनके पास 95% है, तो मेजोरिटी भी होना चाहिए और ये भी होना चाहिए। मान लो 50 मेंबर है और उनके पास 97 लाख है तो नहीं चलेगा क्योंकि मेजोरिटी नहीं है। मान लो 96 लाख है, सॉरी मान लो 55 मेंबर्स है, मेजोरिटी तो है, और उनके पास 94 लाख है तो भी चलेगा क्या? नहीं चलेगा। मेजोरिटी होना चाहिए और 95% of the paid up share capital होना चाहिए अगर कंपनी शेयर कैपिटल वाली है। और अगर कंपनी विदाउट शेयर कैपिटल वाली तो ऐसे मेंबर जिनके पास 95% की टोटल वोटिंग पावर है वो अगर कंसेंट दे देंगे तो आप 21 दिन से कम समय में भी आप उनको ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट और कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट भेज सकते हो। अब प्रोविजो है, कुछ ध्यान से समझिएगा। डीम्ड कंप्लायंस, डीम्ड कंप्लायंस यानी कि कब आप एक्चुअल में इन चीजों को फॉलो नहीं करोगे फिर भी माना जाएगा आपने कंप्लायंस कर लिया। लिस्टेड कंपनी को थोड़ी सी रियायत दी गई है, बोला है कि अगर if copies of documents are made available for inspection registered office में ड्यूरिंग बिजनेस आवर्स, 9 से 6 का बिजनेस आवर्स होता है, for a period of 21 days before meeting, यानी कि मीटिंग के पहले 21 दिन पहले से ही इंस्पेक्शन के लिए आपने ओपन कर दिया इसको रजिस्टर्ड ऑफिस में ड्यूरिंग बिजनेस आवर्स, साथ साथ में salient features of such documents in form AOC 3, याद आ रहा है सब्सिडरीज का और एसोसिएट का अपने को सैलेंट फीचर्स का एक रिपोर्ट बनाना पड़ता है, is sent to such persons not less than 21 days before meeting unless shareholder asks for full financial statement. ध्यान से ठहर के समझिएगा। अब लिस्टेड कंपनी को ही क्यों रियायत दी गई है, उनको ही क्यों छूट दी गई है? क्योंकि लिस्टेड कंपनी है तो डेफिनेटली उसके मेंबर्स ज्यादा हो सकते बहुत सारे। अब वो कितने लोगों को पूरा पूरा कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट भेजेगी? तो बोले लिस्टेड कंपनी तुम एक चीज करो, तो मीटिंग के 21 दिन पहले इंस्पेक्शन ओपन कर दो बिजनेस आवर्स में रजिस्टर्ड ऑफिस में। पूरा ना भेजने के बजाय आप क्या कर दो, जो साइलेंट फीचर्स है ना एओसी फॉर्म एओसी 3 में, वो भेज दो अपने मेंबर्स को।
जब तक वो पूरा नहीं मांगता है ना, पूरा मांगता है तो पूरा देना पड़ेगा, लेकिन अगर साइलेंट फीचर्स भेज देते हो और उससे वो संतुष्ट हो जाता है और साथ साथ में आपने 21 दिन पहले आरओ में रजिस्टर्ड ऑफिस में इंस्पेक्शन ओपन कर दिया उनके लिए, तो ठीक है, आप पूरा नहीं भी भेजोगे कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप सिर्फ साइलेंट फीचर्स भेज दो एओसी 3 में और इंस्पेक्शन ओपन कर दो मीटिंग के 21 दिन पहले रजिस्टर्ड ऑफिस में बिजनेस आवर्स में, ठीक है सर, चल जाएगा। अब कुछ बातों को समझ के लीजिएगा ध्यान से, कुछ प्रोविजो दिया हुआ है ध्यान से समझना, प्रोविजो यानी कि और एडिशनल बातें। अगर कंपनी लिस्टेड कंपनी है और अगर कंपनी ऐसी पब्लिक कंपनी जिसका नेटवर्थ मोर देन 1 करोड़ है और टर्नओवर मोर देन 10 करोड़ है, वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट इलेक्ट्रॉनिक मोड में भी भेज सकती है उन शेयर होल्डर को जो शेयर्स डीमैट में रखे हुए और डिपॉजिटरी के पास उनका ईमेल आईडी रजिस्टर्ड है। और ऐसे शेयर होल्डर्स जो कि डीमैट में नहीं रखे शेयर्स, लेकिन उन्होंने अपनी कंसेंट दे दी कि हाँ हमारी मेल आईडी में भेज दो चलेगा, बाकी दूसरे केसेस में आपको फिजिकली भेजना पड़ेगा। तो एक रियायत और मिल गई है, कंपनी अगर लिस्टेड कंपनी है और ऐसी पब्लिक कंपनी जिसका नेटवर्थ मोर देन 1 करोड़ है एंड एंड और नहीं एंड टर्नओवर मोर देन 10 करोड़ है, वो अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट ईमेल में भी भेज सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक मोड में उन शेयर होल्डर्स को जो डीमैट में शेयर्स रखें और उनकी ईमेल आईडी डिपॉजिटरी के पास रजिस्टर्ड है। ऐसे शेयर होल्डर जो डीमैट में नहीं रखे लेकिन अपनी कंसेंट दे दिए कि हाँ भाई ई, ई मोड में भी चलेगा, बाकी केसेस में आपको फिजिकली भेजना है, ठीक है। ये वाला जो पॉइंट है, हर लिस्टेड कंपनी जिसकी सब्सिडरी है, बराबर है क्या, उसको साथ साथ में अपनी वेबसाइट में सेपरेट ऑडिटेड अकाउंट्स रखना पड़ेगा अपनी सब्सिडरी के लिए ऑन इट्स वेबसाइट, यानी कि कंसोलिडेटेड तो तुम दोगे, घर भेज के दो, इंस्पेक्शन करवा के दो, ई मोड में भेजो। हर लिस्टेड कंपनी को अपनी वेबसाइट में अपनी सब्सिडरी का एक सेपरेट ऑडिटेड, कंसोलिडेटेड नहीं, सेपरेट रखना पड़ेगा। और अगर मान लो आपके पास जो सब्सिडरी है वो फॉरेन की सब्सिडरी है, अब उस पर दो पहलू है, क्या उस फॉरेन सब्सिडरी को उस लॉ के हिसाब से जहां पे वो लोकेटेड है फॉरेन में, क्या वो कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट उनका लॉ बोलता है बनाओ, यानी कि मेरी सब्सिडरी यूएसए में Arjun Chhabra tutorial private limited की, तो मेरी सब्सिडरी जिस लॉ के द्वारा गवर्न हो रही है वहां पे उसको बोल रहा है कि तुमको कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना है, बराबर। तो बोले it is sufficient to place CFS of such foreign subsidiary in website of the listed company. मतलब आप क्या कर दो, आपको पहले तो क्या बोला कि अगर आपकी सब्सिडरी है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सेपरेट ऑडिटेड फाइनेंस अकाउंट्स हर सब्सिडरी का अपनी वेबसाइट में डालना है लिस्टेड कंपनी को। लेकिन अगर आपकी सब्सिडरी फॉरेन में और फॉरेन वाली सब्सिडरी को भी बोला है कि कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाओ उनके लॉ के हिसाब से, तो अगर आप अपनी वेबसाइट में कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल भी रखते हो, सेपरेट नहीं रखते हो, चलेगा।
मान लो उसको रिक्वायरमेंट नहीं है, not required to get its financial statement audited under the law of those country, अगर नहीं है तो holding company unaudited financial statement भी, देखो लिखा है not required to get it financial statement audited under any law of those country, बराबर है क्या? ऑडिट करवाना ही नहीं बोले तो बोले अनऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी अपनी वेबसाइट में डाल दो, चलेगा। दूसरी लैंग्वेज में है तो इंग्लिश लैंग्वेज में ट्रांसलेट करके डाल देना। ठीक है सर, समझ में आ गया। 136 यहां पे खत्म होता है। 137 मैं आपको पढ़ा देता हूं, फिर 138 बता दूंगा और इनके क्वेश्चंस करके अपन क्लास को समाप्त करेंगे। ध्यान से सुनिएगा। 137 क्या बोल रहा है? Copy of financial statement to be filed with registrar. 136 बोल रहा था कि कॉपी पाने का हक मेंबर्स को भी है। 137 बोल रहा है कि एक कॉपी फाइनेंशियल स्टेटमेंट की आपको रजिस्ट्रार को भी देनी है। समझिएगा, इसको इग्नोर करना फिलहाल, जितनी रेलिवेंट चीजें वो पढ़ा रहा हूं अभी, समझिएगा। तो अपने को क्या बोल रहा है, आपका जो ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट है तो वो कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट और जितने भी संबंधित डॉक्यूमेंट है ये सब के सब आपको आरओसी को देने। इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझना, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा हुआ है। कंपनी को अपना consolidated financial statement, financial statement, other documents और जितने भी संबंधित डॉक्यूमेंट है जो कि अडॉप्ट कर लिए गए एजीएम में। अडॉप्ट करने का मतलब ये होता है, चार ऑर्डिनरी बिजनेस होते हैं एनुअल जनरल मीटिंग में, अगर आपको याद होगा, कंसीडरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, तो वहां पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट मेंबर्स के सामने रखा जाता है, बैलेंस शीट रखी जाती है, वो उसको अडॉप्ट करते हैं। अडॉप्ट का मतलब ये है कि हाँ अब यही फाइनल है, उस साल का यही कच्चा चिट्ठा है, उसको बोलते हैं अडॉप्शन एट एजीएम। तो उस कॉपी यानी कि जो अडॉप्टेड कॉपी है financial statement, consolidated financial statement की अडॉप्टेड एट एजीएम, उसको आपको फाइल करना है आरओसी के पास within thirty days of AGM, तीस दिन के अंदर फाइल करना है। एओसी फोर में आप करोगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट को, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट को भी आप एओसी फोर में करोगे। लेकिन ऐसी एनबीएफसी कंपनी जिसको इंड एएस फॉलो करना पड़ता है, बराबर है, वो एओसी फोर में फाइनेंशियल स्टेटमेंट देगी <clears throat> और एओसी फोर सीएफएस एनबीएफसी में कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट देगी। ठीक है सर, ये तो नॉर्मल परिस्थिति हो गई कि आपका अडॉप्ट हो गया फाइनेंशियल स्टेटमेंट, तो वहां से shall be filed with ROC within 30 days of AGM. 30 days AGM में अडॉप्ट हो गया, वहां से 30 दिन के अंदर आरओसी को फाइल कर दो, ये फॉर्मेट है, ये फॉर्म है। मान लो अडॉप्ट नहीं होता एजीएम में, अडॉप्ट नहीं होता एजीएम में, अडॉप्ट एजीएम में नहीं हुआ, इसकी वजह से आपको एजीएम को एडजर्न करना पड़ा। अडॉप्ट तो करवाना पड़ेगा ना, तो अडॉप्ट नहीं हुआ एजीएम में, एजीएम एडजर्न हो गई। आपको अनअडॉप्टेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट आरओसी को देना within thirty days of AGM, यानी कि जो ओरिजिनल एजीएम हुई जहां पे अडॉप्ट नहीं हुआ, तो अनअडॉप्टेड वहां से थर्टी डेज के अंदर आपको आरओसी को देना है। आरओसी उसको अपने रिकॉर्ड में ले लेगा प्रोविजनल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जब तक आपका अडॉप्टेड फाइनल नहीं हो जाता एडजर्न एजीएम में। अब फाइनेंशियल स्टेटमेंट अडॉप्ट हो गया एडजर्न एजीएम में फाइनली, तो जो एडजर्न एजीएम है ना वहां से थर्टी डेज में आपको फाइनल वाला अडॉप्टेड वाला दे देना है। रिपीट करेंगे, ओरिजिनल मीटिंग जो थी मतलब अडॉप्ट हो गया तो अडॉप्ट होने से तीस दिन में एजीएम हुई, अडॉप्ट नहीं हुआ तो नहीं हुआ तो अनअडॉप्टेड देना है थर्टी डेज के अंदर, आरओसी उसको प्रोविजनल रजिस्टर कर लेगा। फिर जब आप एडजर्न में अडॉप्शन करोगे तो अडॉप्शन जो फाइनली हुआ है तो उस एडजर्न एजीएम से तीस दिन के अंदर फाइनल वाला दोगे, अडॉप्टेड वाला। समझा सर? ओपीसी के केस में आपको तीस दिन के अंदर नहीं एक सौ अस्सी दिन के अंदर फाइल करना है, वो भी क्लोजर ऑफ फाइनेंशियल ईयर से। क्लोजर ऑफ फाइनेंशियल ईयर से एक सौ अस्सी दिन के अंदर आपको एक कॉपी देनी आरओसी को। मान लो अति का अति सिचुएशन की एजीएम हुई नहीं, अति का अति सिचुएशन एजीएम हुई नहीं, मतलब भाई एजीएम होगी तो ना आप अडॉप्ट करोगे, एजीएम ही नहीं हुई आपकी, तो अनअडॉप्टेड छोड़ो अडॉप्टेड छोड़ो, जब एजीएम ही नहीं हुई तो अडॉप्शन और अनअडॉप्शन का बात ही नहीं आता। तो आपको financial statement plus other documents reason के साथ बताना है कि एजीएम क्यों नहीं हुई, तो आपको financial statement other document file तो करना ही है, रीजन बताना है एजीएम क्यों नहीं हुई within thirty days of the last date. जो लास्ट डेट आपकी एजीएम की होगी ना, जब आपको इस दिन तक तो कर ही लेना था और नहीं हुई, तो वहां से तीस दिन में आपको financial statement along with other document और along with the reason ROC को फाइल करना है, फाइल तो करना पड़ेगा। ठीक है सर। अब 138 को ध्यान से समझना, इंटरनल ऑडिट की बात करता है कि कब आपको इंटरनल ऑडिट करवाना पड़ेगा। तो कौन कौन सी कंपनी को इंटरनल ऑडिटर अपॉइंट करना पड़ेगा, ठीक है, तब तो इंटरनल ऑडिट होगा। सारी लिस्टेड कंपनी को तो करना ही है। हर अनलिस्टेड पब्लिक कंपनियां, हर अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी, सारे लिस्टेड कंपनी को इंटरनल ऑडिट तो करना ही है, तो उनको इंटरनल ऑडिटर अपॉइंट करना पड़ेगा। हर अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी जिसका आउटस्टैंडिंग डिपॉजिट 25 करोड़ और मोर है।
Paid up share capital 50 crore और मोर है, आउटस्टैंडिंग लोन बोरोइंग बैंक और पीएफआई से 100 करोड़ को एक्सीड कर रही है और टर्नओवर 200 करोड़ और मोर है। याद करना है इसको। लिस्टेड कंपनी इंटरनल ऑडिट करना ही करना है। हर unlisted public company outstanding deposit 25 crore और more, paid up share capital 50 crore और मोर, लोन फ्रॉम पीएफआई और bank more than 100 crore, exceeding 100 crore बोला है क्योंकि 100 करोड़ तक है तो चल जाएगा, उससे ज्यादा है तो नहीं चलेगा। और टर्नओवर 200 करोड़ और मोर है अगर during the preceding financial year, तो आपको इंटरनल ऑडिट करना है, उसके लिए आपको इंटरनल ऑडिटर अपॉइंट करना पड़ेगा। हर प्राइवेट कंपनी तो दो ही चीजें, लोन बोरोइंग पीएफआई बैंक से एक्सीडिंग 100 करोड़ और मोर और टर्नओवर 200 करोड़ और more during preceding financial year, internal audit करना है, इंटरनल ऑडिटर अपॉइंट करना पड़ेगा, जो कि कौन होगा, सीए हो सकता है, सीएमए हो सकता है, अदर प्रोफेशनल एज बोर्ड में डिसाइड, सीए और सीएमए प्रैक्टिस में हो चाहे ना हो चलेगा, इंडिविजुअल भी हो सकता है, कोई पार्टनरशिप फर्म भी हो सकता है, इंटरनल ऑडिटर और बॉडी कॉर्पोरेट भी हो सकता है। यहां पे अपने प्रोविजंस खत्म होते हैं, क्वेश्चंस करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 11 करेंगे। आइए क्वेश्चन नंबर 11 में <clears throat> देखिएगा, government of India is holding 51% of the paid up equity share capital of Sun Limited, ठीक है। The audited financial statement of Sun Limited for the financial year 2017-18 were placed at its annual general meeting, जो कि 31/8/2018 को हुई। However, pending the comments of Comptroller and Auditor General of India in the said accounts, the meeting was adjourned without adoption of the accounts. ठीक है जी, यहां तक तो क्लियर है। एजीएम हुई, अकाउंट्स अडॉप्ट नहीं हुए। आगे बढ़ते, on receipt of CAG comments on the accounts of the adjourned annual general meeting was held on 15th October 2018, where at the accounts were adopted. Accounts को अडॉप्ट किया गया सीएजी के कमेंट आने पे 15 अक्टूबर को, ये फाइनल अडॉप्शन की डेट है। उसके बाद सन लिमिटेड ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट फाइल किया 17-18 के with the registrar on 12th November 2018, यानी कि 30 दिन के अंदर ही कर लिया इसको। Examine with reference to the applicable provision of Companies Act whether Sun Limited has complied with the statutory requirement. बहुत सारे बच्चों को डाउट आ रहा होगा, अभी क्लियर करते हैं। भाई साहब मेरे हिसाब से इनने पहली गलती की यहां पे 31 अगस्त 2018 को जब तुम्हारे अकाउंट्स अडॉप्ट नहीं हुए क्योंकि सीएनएजी की कमेंट पेंडिंग थी, तो तुमको अनअडॉप्टेड देना था, तो तुमने दिया नहीं। तुमने फाइनली जब अडॉप्ट कर लिया वहां से 30 दिन में दिया। आप इसको पार्शियल नॉन कंप्लायंस बोल सकते हो क्योंकि सर्टनली आपने अडॉप्टेड वाला दे दिया, लेकिन जहां पे आपको अनअडॉप्टेड भी देना था वो नहीं दिया आपने। तो आपको वही बताना है कि उनने कंप्लाई किया क्या।
पार्शियली कंप्लाई किया बोल सकते हो, और अल्टीमेटली क्या किया उनने, दे ही दिया कौन सा वाला, अडॉप्टेड वाला फाइनली। तो अगर लॉ को लॉ मेकर के इंटेंशन के उससे इंटरप्रिटेट करे तो नॉन कंप्लायंस नहीं है, क्योंकि भाई अनअडॉप्टेड देते, इससे अच्छा अडॉप्टेड दे दिया, बट अनअडॉप्टेड भी तो देने बोला था, नहीं दिया, बट सर्टेनली आपने अडॉप्टेड वाला दे दिया है। आइए इसका आंसर लिखवाता हूं, क्रक्स आंसर, आपको क्लैरिटी आ जाएगी। फुल स्क्रीन कर लेता हूं। क्वेश्चन नंबर 11 लिखिएगा। सबसे पहले तो सेक्शन लिख लेते हैं, सेक्शन 137। इंस्टेंट केस में हम्म, नहीं सीधा लिखता हूं, इसको रहने दो। Sun Limited has not complied with statutory requirement regarding filing of unadopted accounts with the registrar but has certainly complied with the provisions by filing of adopted accounts within the due date with the registrar. ठीक है जी। अब बेटा आगे बढ़ते हैं और 138 के ऊपर ना कुछ क्वेश्चंस करने, ध्यान से सुनिएगा। 138 के ऊपर जो क्वेश्चन करने, क्वेश्चन नंबर 5, बहुत प्यारा क्वेश्चन है बेटा। देखो एग्जामिनर आपको कैसे आपकी साइकोलॉजी से खेल के आपको कंफ्यूज करने की कोशिश करता है, देखना ध्यान से। X Limited is a listed company having a paid up share capital of 7 नहीं है वो, ऑफ 25 करोड़।
एज एट 31 मार्च 2019 और टर्नओवर जो है 100 करोड़ है during the financial year 18-19। Company secretary advice करता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को कि एक्स लिमिटेड जो है is not required to appoint internal auditor, क्योंकि कंपनी का जो पेड अप शेयर कैपिटल और टर्नओवर है उसके थ्रेशोल्ड को टच नहीं कर रहा है। देखा जाएगा तो वाकई में पेड अप शेयर कैपिटल 50 करोड़ और मोर चाहिए होता है और टर्नओवर 200 करोड़ और मोर चाहिए होता है, आधा है पूरा पूरा। आपको बोल रहा है कि आप एग्री हो कंपनी सेक्रेटरी की एडवाइस से, एक्सप्लेन करो with, uh, with the reference to provision of companies act 2013। अब देखो कैसे साइकोलॉजी से खेलता है, लिमिट अंदर दिया लेकिन यहां पे लिख दिया क्या है वो लिस्टेड कंपनी। अरे तो मेरे बच्चों अगर आपको याद होगा तो लिस्टेड कंपनी के लिए अपने को लिमिट देखना ही नहीं, लिमिट तो हमको अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी के लिए देखना है और प्राइवेट के लिए देखना है। लिस्टेड कंपनी को तो साफ बोला कि तुमको इंटरनल ऑडिट करवाना है। एग्जामिनर आपको ना लिमिट कम देता है और उसके बाद देखो बोल देता है कि वो लिस्टेड कंपनी है। अब बच्चा फ्लो में पढ़ते जाता है, अच्छा अच्छा लिमिट कम है, बोले हाँ सही बोल रहा है। वो एक शब्द यहां पे खेल गया। और देखो बाद में ना बार बार को लिस्टेड को रिपीट नहीं कर रहा है, वहां पे देखो क्या लिखा है कि कंपनी सेक्रेटरी बोल रहा है कि एक्स लिमिटेड जो है is not required. X limited bracket में कहीं लिस्टेड कंपनी तो देना चाहिए था, आपकी हेल्प हो जाती थोड़ी सी। चलिए तो ध्यान दीजिएगा, अब इसका क्रक्स आंसर लिख के लेते हैं तो आपको दिमाग में रहेगा कि हाँ भाई आपको इस प्रकार के क्वेश्चन आए तो सबसे पहले आपको देखना है कि कंपनी कौन सी है। लिखिएगा भाई और बहनों, X limited which is a listed company is required to appoint an internal auditor irrespective of its paid up share capital or turnover, as the limit of paid up share capital or turnover is applicable for unlisted public company. Hence, The advice of CS is not correct. ठीक है जी, एक क्वेश्चन और करके लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है अपने पास, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। अब देखो यहाँ पे बोल दिया सीधा सीधा कि किम जो है वो क्या है, प्राइवेट लिमिटेड है। अब यहाँ पे अपन लिमिटेड देख, मतलब लिमिट देखेंगे। पेड अप शेयर कैपिटल जो है वो कितना है, 45 करोड़ का, और टर्नओवर जो है वो 250 करोड़ का है। अब पेड अप कैपिटल जो है हम देखते हैं 50 करोड़ और मोर, और टर्नओवर देखते हैं 200 करोड़ और मोर। तो यहाँ देखोगे तो उसका 200 करोड़ से ऊपर है। The accounts manager of the company has intimated the company that they are not required to appoint internal auditor. देखो कैसे घुमा रहे हैं, लिस्टेड में लिमिट कम कर दिया और कहता है कि जरूरत नहीं है, प्राइवेट में लिमिट ज्यादा है और कहता है जरूरत नहीं है। ठीक है, not required to appoint internal auditor for the financial year 2021. The management of the company have approached you to advise them about the appointment of internal auditor. Advise them as per the provision of the Companies Act. भैया बिल्कुल अपॉइंट करना है, लिखिए क्रक्स आंसर फटाफट। Since the company is fulfilling the criteria of turnover that is more than 200 crores, hence it is required to appoint an internal auditor. अब दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट बातें और समझ के लेना। एक छोटा सा पॉइंट मेरे को सीएसआर में आपको बताना है जो मैंने अभी कवर नहीं किया है, जस्ट अ मोमेंट। हाँ जी, सेक्शन 135 जो है, अगर आप देख रहे होगे ऊपर यहाँ पे मैंने लिखा है ग्रीन से मेरे चार्ट नोट्स में, not applicable to IFSC company for a period of 5 years from the commencement of business. IFSC company चाहे प्राइवेट हो चाहे पब्लिक हो, वो जब से बनी है वहाँ से, यानी कि इनकॉर्पोरेशन से 5 साल तक, from the sorry from the commencement of business, not from incorporation, जब से उन्होंने बिजनेस शुरू किया है वहाँ से 5 साल तक 135 उनके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा। यानी कि भले ही वो किसी को भी ट्रिगर करती है, नेटवर्थ 500 करोड़ और मोर हो जाता है, टर्नओवर 1000 करोड़ और मोर हो जाता है, नेट प्रॉफिट 5 करोड़ और मोर हो जाता है।
कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस से पांच साल आईएफएस से कंपनी ये सबको ट्रिगर भी करती तो भी उसके ऊपर सेक्शन 135 अट्रैक्ट नहीं होगा। एक बात ये। अब उसके अलावा जो मैं आपको कह रहा था कि इंस्टीट्यूट ने एक सर्कुलर दिया है अमेंडमेंट में, ये मैं मई 2022 का आरटीपी ओपन करके रखा हुआ हूं। मई 2022 का आरटीपी जो इंस्टीट्यूट ने सर्कुलर दिया कि भाई एक क्लैरिफिकेशन है कि देखो मिनिस्ट्री फर्दर क्लैरिफाई करता है, इसमें क्या बताया समझना। मिनिस्ट्री ने एक जनरल सर्कुलर दिया था, सर्कुलर नंबर है 1020, यानी कि 23 मार्च 2020 को, जहां पे उनने क्लैरिफाई किया था कि अगर आप ये सीएसआर फंड को कोविड 19 पे लगाते हो, spending of CSR fund for COVID 19 is an eligible CSR activity, यानी कि आप किसी को वैक्सीन में कंट्रीब्यूट कर रहे हो, कुछ रिसर्च के लिए कर रहे हो, बेड्स देने के लिए कर रहे हो, ऑक्सीजन देने के लिए अपने सीएसआर के पैसे को लगा रहे हो, तो वो सीएसआर एक्टिविटी के अंदर काउंट होगा, ठीक है। It is further clarified that spending CSR fund for creating health infrastructure for COVID care, establishment of medical oxygen generation and storage plants, manufacturing and supply of oxygen concentrators, ventilators, cylinders and other medical equipment for countering COVID-19 or such similar activities are eligible CSR activities under item number 1 to 12. 12 item है अगर आपको याद होगा तो, जस्ट अ मोमेंट, आपको स्केड्यूल 7 में मैंने बताया था 12 आइटम है टोटल, ठीक है। तो 12 आइटम में अगर आप कोविड से संबंधित भी कुछ चीजें करते हो तो वो आपकी सीएसआर में काउंट होगी। सेकंड पॉइंट में लिखा है कि जो आइटम नंबर 9 है स्केड्यूल 7 का, आइए आइटम नंबर 9 को देखते हैं स्केड्यूल 7 का क्या है। आपको स्केड्यूल याद करने की जरूरत नहीं, जो 9 बात करता है किसकी करता है, कंट्रीब्यूशन टू इंक्यूबेटर्स और research and development projects in the field of science technology engineering. यहां पे भी अगर आप क्या करते हो, अपने सीएसआर के पैसे को लगाते हो, ठीक है, नीचे यूनिवर्सिटीज के भी नाम दिए थे, वो भी सीएसआर एक्टिविटीज कहलाएगा। बस इतना ही है देखो चैप्टर 9 में मई 2022 के लिए, ठीक है जी। और यहां पे भी सर्कुलर अपने को दिया हुआ है कि companies including government companies may undertake the activities और प्रोजेक्ट और programme using CSR fund directly by themselves और इन कोलैबोरेशन विथ रिस्पॉन्सिबिलिटी। ये पहले भी दिया हुआ था, उतना ही है। फिर एक जनरल सर्कुलर और है that spending CSR को इज एलिजिबल, हाँ तो ये continuation to the sir clarified that, हाँ ठीक है, घूम फिर के बाद एक ही है।
कि भाई डिजास्टर मैनेजमेंट अगर आप बोलोगे तो कोविड भी एक डिजास्टर मैनेजमेंट है, तो अगर आप पढ़ोगे सेकेंड लाइन से, in continuation to the said circular it is further clarified that, दोबारा कर रहे clarified, spending CSR fund of COVID-19 vaccination for persons other than the employees and their families is an eligible CSR activity. पहले ही बताया था कि भाई एम्प्लॉय के लिए कुछ करोगे तो परक्यूसिट्स कहलाएगा, सीएसआर नहीं है। तो हम बोले फर्दर क्लैरिफाई कर रहे हैं, अगर आप सीएसआर फंड कोविड नाइनटीन में लगाते हो वैक्सीनेशन में for person other than employ, यानी कि वैक्सीनेशन आप करवा रहे हो अपने एम्प्लॉय को छोड़ के किसी और लोगों का, तो सीएसआर एक्टिविटी कहलाएगा। अपने एम्प्लॉय को वैक्सीनेशन करवा रहे हो वो परक्यूसिट्स है, वो सीएसआर नहीं कहलाएगा। ठीक है जी। Relating to the promotion of health including preventive health care, item number, ठीक है। तो एक पॉइंट को और ध्यान रखना कि कोविड नाइनटीन वाला जो वैक्सीनेशन आप करवा रहे हो सीएसआर एक्टिविटी कहलाएगा, लेकिन एम्प्लॉयज को छोड़ के किसी आम जनता को अगर आप कर रहे हो तब वो सीएसआर एक्टिविटी में शामिल होगा। तो ये छोटा सा सर्कुलर था। इसके रिगार्डिंग जितने रिसेंट अमेंडमेंट है उसकी लिंक आपको ऑलरेडी आपके रेगुलर स्टूडेंट है तो आपको मेल पे मिली होगी, वहां से आप देख सकते हो, नहीं तो यूट्यूब पे भी वो अवेलेबल है, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा। इसके अलावा और एक बात, नफरा के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है कुछ चार पांच मार्क्स का कि नफरा के बारे से बताओ। तो ये क्वेश्चन नंबर सिक्स है अलॉन्ग विद आंसर्स नफरा के बारे से लिखा हुआ है, आपको पता ही होगा नफरा के बारे से, क्योंकि आप एक सीए स्टूडेंट है, और कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे से तो आपको पता ही है। तो जितने भी नोट्स मैंने आपको दिखाए हैं एक्सेप्ट हैंड रिटन नोट्स, क्योंकि उस पर काफी सारी मेहनत है, क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ और ये जो भी नोटिंग अपने की है, ये सब का सब आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So that's all for today's class. Chapter number nine हम यहाँ पे खत्म करते हैं। आई होप अगेन पिछले चैप्टर्स की तरह इस चैप्टर की भी नस आपके हाथ में बखूबी आ गई होगी। सो, मेरा कंट्रीब्यूशन थोड़ा सा भी अच्छा लगा होगा तो प्लीज वीडियो को एक लाइक करना और कमेंट सेक्शन में अपनी भावनाएं बताते हुए जाना और शेयर जरूर करना वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, and do subscribe the channel अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो, क्योंकि जैसे कि ये सारे वीडियोस आ रहे हैं आगे के भी चैप्टर की इसी के साथ साथ आते जाएगी, तो आप सब्सक्राइब करके रखेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thank you so much once again, all the best, bye bye.